हेलो बच्चों, हेलो हेलो, स्वागत है आपका Doubtnut के लर्न एंड फन चैनल पे। तो मैं हूं विवेक, आपका मैथ्स वाला भैया, मैथ्स का टीचर, मैथ्स का ट्यूटर, और आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए, आप लोगों की डिमांड पर, स्पेशली आप लोगों की डिमांड्स पर triangle का वन शॉट रिवीजन। तो आ, काफ़ी बच्चों ने हमें कमेंट्स करके लिखा था, काफ़ी पोस्ट करी थी, पोस्टों पे रिप्लाई दिया था, कमेंट किया था कि सर एक बार triangle चैप्टर पढ़ा दो, triangle का वन शॉट पढ़ा दो, triangle में क्या आता है, triangle कितने मार्क्स के आते हैं। तो सभी क्वेश्चंस का हम आज जवाब देंगे और triangle चैप्टर को हम कोशिश करेंगे कि बहुत प्यारे तरीके से आपको समझाएं ताकि चीजें आपको और आसान लगने लग जाएं मैथमेटिक्स में, क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स में। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले क्लास लेने से पहले आप लोगों को कुछ बताना है, एक छोटी सी चीज जो कि इंपॉर्टेंट है आपके किस रिगार्डिंग, चैप्टर के रिगार्डिंग। कुछ एक आधे आपकी थ्योरम्स होती हैं, एक आधी नहीं पांच थ्योरम्स होती हैं जिससे रिलेटेड ये पर्टिकुलर चैप्टर triangle आपका है। अब जो आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, नाइन्थ क्लास में आपने triangle चैप्टर में कॉन्ग्रुएंसी के बारे में पढ़ा था, बट यहां क्या आ जाती है, सिमिलैरिटी आ जाती है। ये बेसिकली आपका एक्चुअल में सिलेबस है सीबीएसई बोर्ड का, definition, example, counter example, similar triangles, उसके बाद प्रूफ ऑफ बीपीटी। ये पहली जो थ्योरम है ये बीपीटी है। If a line is drawn parallel to one sides of a triangle to intersect the other two sides, then the two sides are divided into same ratio, then उसका कन्वर्स। फिर ये तीन आपकी क्या होती हैं, ये तीन होती हैं क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी। ये समझ नहीं आएगा बट ये एक्चुअल में आपका सिलेबस है, इसको छोटे फॉर्म में हमने कर दिया है। एक्चुअल में जो चैप्टर है वो बेसिकली इन चार टॉपिक्स के अराउंड घूमता फिरता है, जिसमें पहला टॉपिक क्या है भाई, सिमिलर फिगर्स क्या होते हैं, ठीक है, सिमिलर फिगर्स क्या होते हैं, सिमिलैरिटी ऑफ triangles होती क्या है, मतलब निकल के कहां से आया, क्यों निकल के आया, किया कैसे, ठीक है। उसके बाद सबसे important basic proportionality theorem, one of the important and सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला आपका इसी में से सवाल आता है, मैक्सिमम चांसेस होते हैं, मतलब hundred out of eighty times, eighty to eighty five times ऐसा होता है कि क्वेश्चंस में आपसे पूछे जाए, पूछा जाएगा कि भाई बीपीटी प्रूफ करो, बीपीटी नहीं डायरेक्टली बोलेगा तो थेल्स थ्योरम बोल देगा, थेल्स थ्योरम डायरेक्टली नहीं बोलेगा, बीपीटी नहीं बोलेगा तो आपको पूरी की पूरी स्टेटमेंट दे देगा। स्टेटमेंट देने के बाद आपको बोलेगा कि भाई इसको प्रूफ करो। एक्चुअल में वो स्टेटमेंट क्या होगी, वो बीपीटी की स्टेटमेंट होगी, ठीक है। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये फिर से करवाएंगे हम आज, ठीक है, क्योंकि वन ऑफ द इंपॉर्टेंट, मतलब मान के चलो अगर आप हाफ ईयरली की प्रिपरेशन कर रहे हो, हाफ ईयरली की प्रिपरेशन के लिए हम क्लास लेके आए हैं, तो ये जो टॉपिक है ये मान के चलो कि आएगा ही आएगा, कंफर्म आएगा आएगा।
BPT, converse of BPT, BPT का आपका प्रूफ है सिलेबस में, कन्वर्स ऑफ बीपीटी का प्रूफ नहीं है। उसके बाद क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी जो बेसिकली थ्री होते हैं, क्या होते हैं, कैसे होते हैं, वो आप लोगों को हम समझाएंगे, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा बेसिक करवाएंगे आप लोगों को। बेसिक क्या, देखो नाइन्थ क्लास में आपने कॉन्ग्रुएंसी के बारे में तो पढ़ा होगा, तो ये कॉन्ग्रुएंसी और सिमिलैरिटी क्या अंतर क्या होता है? क्या कॉन्ग्रुएंसी और सिमिलैरिटी सेम होते हैं? सिमिलैरिटी और कॉन्ग्रुएंसी अगर सेम नहीं होते हैं तो दोनों में डिफरेंस क्या है? अच्छा, पढ़ते क्यों हैं, पढ़ क्यों रहे हैं हम triangle, ठीक है, क्या मोटिव है इसको पढ़ने का, ये सब आज हम क्लियर करेंगे आप लोगों को। देखो कॉन्ग्रुएंसी आपने पढ़ी होगी, कॉन्ग्रुएंसी में क्या क्या पढ़ा था आपने? कॉन्ग्रुएंसी में पढ़ा था कि देखो दो triangle होते हैं, ठीक है, उनके तीनों के तीनों जो एंगल्स होंगे वो इक्वल होने चाहिए एंड साइड भी इक्वल होनी चाहिए। मतलब कॉन्ग्रुएंसी में आप लोगों ने पढ़ा था कि साइज भी सेम होगा, शेप भी सेम होगी, साइज भी सेम होगा, शेप भी सेम होगी, जिसमें आपने बेसिकली पांच क्राइटेरिया पढ़े थे कॉन्ग्रुएंसी के, जो कि क्या थे? S S congruency, angle side angle congruency, angle angle side congruency, side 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 congruency, R H S congruency. ये थोड़ा सा बेसिक है नाइन्थ क्लास का, थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, ठीक है। प्रैक्टिकल नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जब आपका प्रैक्टिकल होगा तो आपसे पूछ लिया जाता है, प्रैक्टिकल नहीं तो इंटरनल्स आपके लगते हैं, बीस मार्क्स के इंटरनल्स लगते हैं, ठीक है। तो उसमें कभी कभार टीचर आपसे वर्बली पूछ लेगा या वैसे ही पूछ लेगा कि भाई डिफरेंस बताओ सिमिलैरिटी और कॉन्ग्रुएंसी में, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या होता है, ठीक है। चलो तो ये होते हैं पांच क्राइटेरिया कॉन्ग्रुएंसी के। अब कॉन्ग्रुएंसी के अगर आप इनको डिटेल में समझो तो ये फिगर हमने आपके सामने रख दी कि भाई किस कॉन्ग्रुएंसी को कैसे हम बताते हैं कि भाई कैसे क्या होगा, ठीक है। तो पहली कॉन्ग्रुएंसी आपकी side angle side congruency, side angle side, मतलब दो साइड के बीच वाला एंगल क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। दो साइड्स इक्वल होनी चाहिए, दो साइड्स इक्वल है, ये वाली साइड इसके, ये वाली साइड इसके, और ये इन दोनों से बन के जो एंगल बन रहा है, इन दोनों साइड से जो एंगल बना है वो क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, तब जाके इसे बोला जाता है साइड एंगल साइड कॉन्ग्रुएंसी, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद साइड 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 कॉन्ग्रुएंसी, मतलब तीनों की तीनों साइड्स क्या होंगी, अगर इक्वल होंगी तो triangles क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ये कॉन्ग्रुएंट का आपका साइन होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये क्या है, एंगल साइड एंगल, दो एंगल उनसे मिलके जो एंगल बन, उनसे मिलके जो साइड बन रही है उसे बोलते हैं angle side angle congruency, angle side angle congruency. ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, और ये वाली साइड इसके इक्वल होगी, ठीक है। और आखिरी, अच्छा आखिरी नहीं है बेसिकली ये आरएचएस कॉन्ग्रुएंसी, जो कि मेरे ख्याल से सभी बच्चों को पता होगी। बेसिकली आरएचएस आपकी यूज होती है राइट एंगल triangle में, ये बेसिकली आपकी यूज होती है राइट एंगल triangle में।
ठीक है, जहां पे आर का मतलब होता है दोनों triangles के राइट एंगल इक्वल होंगे, ए एच का मतलब होता है दोनों की लॉन्गेस्ट साइड, लॉन्गेस्ट साइड क्या होती है, हाइपोटेनस होती है, दोनों की इक्वल होगी। और कोई भी एक साइड, कोई भी ये हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, ये इक्वल हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, क्लियर है। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। एक आधा क्वेश्चन ऐसा आता है जहां पे कॉन्ग्रुएंट triangles दिया होगा, आपको बोला जाएगा सिमिलर triangles करके दिखाओ, तो जब तक आपको कॉन्ग्रुएंसी नहीं पता होगी तो सिमिलरिटी तो दूर की बात, ठीक है। अब एक छोटा सा सवाल, इतना जो कि बेसिक है, बहुत ज्यादा बेसिक है, जो कि नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा है, उसमें से एक छोटा सा सवाल, ये हमने चार कॉन्ग्रुएंसी बताई लास्ट पेज पे। अब यहाँ पे एक छोटी सी हमने कॉन्ग्रुएंसी लिखी है, दो triangles लिखे हैं, बता दिया कि वो कौन सा साइड कौन सा एंगल इक्वल है। तो आपको ये बताना है कि ये कौन सी कॉन्ग्रुएंसी है। यहां मैं डिटेल में बता भी देता हूं, देखो अगर आप ध्यान दो तो ये जो साइड है ये इसके बराबर है, ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर है, ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर है, ठीक है। पांच टाइप की कॉन्ग्रुएंसी होती हैं, अभी थोड़ी देर पहले दिखाया था, फाइव टाइप्स की कॉन्ग्रुएंसी होती हैं। कौन कौन सी वो पता है तो आप इसका आंसर दे सकते हो। देखो सिंपल है, साइड एंगल एंगल नहीं, angle angle side, angle angle side. कौन सी कॉन्ग्रुएंसी है? ये है एंगल एंगल साइड कॉन्ग्रुएंसी, ठीक है। पांच कॉन्ग्रुएंसी होती हैं, चार बता दी, बची कौन सी? एंगल एंगल साइड कॉन्ग्रुएंसी, ठीक है। कोई भी पूछे भाई कितने टाइप्स की कॉन्ग्रुएंसी होती हैं, पांच टाइप की कॉन्ग्रुएंसी होती है। कितने टाइप की कॉन्ग्रुएंसी होती है? पांच टाइप की कॉन्ग्रुएंसी होती है, जो कि और अगर डिटेल में देखो तो ये आप पिक्चर देख सकते हो, उनको बता सकते हो, ऐसे समझा सकते हो, ठीक है। कॉन्ग्रुएंट का साइन पता लग गया आपको, पांच टाइप की कॉन्ग्रुएंसी पता लग गई। अब आपका जो बेसिकली चैप्टर है उसकी बात करते हैं। कॉन्ग्रुएंसी थोड़ी देर पहले बताई, कॉन्ग्रुएंसी का मतलब क्या होता है? कॉन्ग्रुएंसी का मतलब होता है कि दो triangles की शेप एंड साइज दोनों इक्वल होंगी। बट सिमिलैरिटी का मतलब होता है सिमिलर होने चाहिए। कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है कि ओवरलैप कर जाएं, एक दूसरे पे ओवरलैप कर जाएं। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के तौर पे अगर हम बताएं कि ये हमारा लेफ्ट हैंड है, ये हमारा राइट हैंड, राइट हैंड है, दोनों को अगर मैं आपस में जोड़ूं तो ये क्या हो रहा है, ओवरलैप कर रहा है, कहीं भी जगह छूट नहीं रही है। मतलब ये वाली उंगली एग्जैक्टली इसके बराबर है, एंगल से लेके साइड से लेके सब कुछ, ठीक है। बट सिमिलैरिटी में ऐसा कुछ नहीं होता। सिमिलैरिटी में क्या होता है भाई, सेम होना चाहिए, दिखने में सेम होना चाहिए। कैसे? जैसे अगर मैंने बोला ये मेरा एक सर्कल है, ये क्या है, सर्कल है, ये भी एक दूसरा क्या है, सर्कल है, ये भी क्या है, सर्कल है, ठीक है। इसका रेडियस कितना है, इसका रेडियस है टू सेंटीमीटर या टू यूनिट, इसका जो रेडियस है ये हमने बोल दिया है कि फाइव सेंटीमीटर। तो ये दोनों क्या है, ये दोनों सिमिलर फिगर्स है। ये क्या है, सिमिलर फिगर्स, जिनके क्या होते हैं, शेप सेम होते हैं, साइज नहीं, साइज की जरूरत नहीं होती है यहाँ पे, शेप सेम होते हैं तो हम सिमिलर बोल सकते हैं। फिगर क्या है, सिमिलर है। अब फिगर सिमिलर से यहां पे अब हम यूज करते हैं सिमिलैरिटी ऑफ triangles. क्या करते हैं? Similarity of triangles. तो सिमिलैरिटी ऑफ triangles में होता क्या है, दो triangles को हम सिमिलर कब बता सकते हैं? जब पहला चीज, पहला ये कि तीनों के तीनों एंगल्स क्या हो, इक्वल हो, तीनों के तीनों एंगल्स क्या हो, इक्वल हो। और दूसरा ये होता है कि तीनों की तीनों साइड्स क्या हो, इक्वल प्रोपोर्शन में हो। ठीक है, मतलब अगर एक triangle हम बोल रहे हैं ए बी सी, जो कि ये रहा ए बी सी, और दूसरा ये है पी क्यू और ये आर, ये दोनों फिगर्स कब सिमिलर होंगी? पहला क्राइटेरिया triangles में स्पेशली क्या होता है, पहला क्राइटेरिया तीनों के तीनों एंगल्स क्या हो, इक्वल हो जाए। ये एंगल इसके इक्वल, एंगल ए किसके इक्वल, पी के इक्वल हो जाए, बी क्यू के इक्वल हो जाए, सी किसके इक्वल हो जाए, आर के इक्वल हो जाए। तो सीधा triangle क्या हो गया, सिमिलर हो गया। एक तो ये होता है। दूसरा, दूसरा क्या होता है कि भाई साइड्स क्या हो, इक्वल प्रोपोर्शन में हो, साइड्स क्या हो, इक्वल प्रोपोर्शन में। अभी डिटेल में समझाएंगे इसको, अभी इसको पूरा डिटेल में समझाएंगे, बट ये फिलहाल क्या है कि भाई दो triangles सिमिलर कब होते हैं, कैसे होते हैं, जब इनकी फिगर्स क्या है, शेप क्या है, सेम है। ठीक है, अब शेप कब सेम होगी, जब सारे के सारे एंगल्स इक्वल होंगे। जब सारे के सारे एंगल्स क्या होंगे, इक्वल होंगे। याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां पे स्टार के साथ लगा रखा है इंपॉर्टेंट पॉइंट कि सारे के सारे जो इक्विलेटरल triangle होते हैं वो क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। अगर कोई भी इक्विलेटरल triangle है, बेशक उसकी लेंथ कुछ हो, तो वो क्या होंगे, सिमिलर होंगे। ऐसे ही स्क्वायर्स भी सिमिलर होंगे, सर्कल भी सिमिलर होंगे, बट रेक्टेंगल सिमिलर नहीं होंगे। ठीक है, आई बात समझ, सिमिलैरिटी का मतलब समझ आया कि शेप सेम होगी, साइज मैटर नहीं करता है सिमिलैरिटी में। ठीक है, जब triangle, स्पेसिफिकली triangle की अगर बात करें, triangle में दोनों में से एक क्राइटेरिया भी फुलफिल कर रहा है तो एक क्राइटेरिया अपने आप फुलफिल हो जाएगा। पहला क्राइटेरिया कि तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल होना चाहिए, एक। दूसरा क्राइटेरिया क्या, तीनों के तीनों क्या होने चाहिए, साइड्स इक्वल प्रोपोर्शन में होने चाहिए। क्लियर है फंडा? ठीक है, अब इसके बाद पढ़ते हैं हम, बेसिकली इसी के बाद आता है हमारा सिमिलैरिटी ऑफ triangles के बाद आता है, सिमिलर फिगर्स के बाद आता है आपका बीपीटी, जो कि एक महान हमारे मैथमेटिक्स, हमारे नहीं सबके थे, ठीक है, मैथमेटिशियन ने दी थी, जिसका नाम भी उन्हीं के ऊपर रखा गया था, थेल्स थ्योरम, जो कि वन ऑफ द इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाली थ्योरम और सबसे ज्यादा, अ, सीबीएसई बोर्ड में तो यही पूछी जाती है। दो हज़ार, अ, बाईस, तेईस सैंपल पेपर्स, अ, दो हज़ार बीस, बीस में ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आया था, बीस में नहीं उन्नीस में, सत्रह में भी पूछी गई थी, मतलब मैक्सिमम टाइम, मतलब आप लगा लो कि आंख बंद करके अगर आपको बीपीटी थ्योरम आती है तो आपके कुछ भी नहीं तो कुछ भी नहीं तीन से पांच मार्क्स कंफर्म, तीन से पांच मार्क्स कंफर्म। बेसिकली होता क्या है, जो आपका triangle चैप्टर है वो आता है आठ से दस मार्क्स का, आठ से दस मार्क्स का आता है, ठीक है, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट, अब सुनना, जिसमें से एक पांच मार्क्स का क्वेश्चन तो सीधा बीपीटी पे आता है। अब लगा लो इंपॉर्टेंस, लगा लो बीपीटी की, आप यहां पे बीपीटी की इंपॉर्टेंस लगा लो। Triangle चैप्टर फाइनल एग्जाम में आठ से दस मार्क्स का आता है, जिसमें से भी पांच मार्क्स का एक बीपीटी थ्योरम आएगी आएगी बीपीटी आएगी या फिर बीपीटी पे एक क्वेश्चन आएगा, बीपीटी या फिर क्वेश्चन, ठीक है। एक इसी प्रकार का हम क्वेश्चन भी लेके आए हैं आपके लिए, ठीक है। अब इंपॉर्टेंस लगा लो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पांच मार्क्स अगर आपने ये कर लिया तो मान के चलो 80 आउट ऑफ 5 तो आ ही गए, पांच मार्क्स तो आ गए, मतलब कंफर्म आ गए, आप सीधा सीधा लिखना है, ठीक है। अब जहां बच्चे कंफ्यूज होते हैं ना, वो कंफ्यूजन का पार्ट अब मैं बताता हूं। बच्चे ज्यादातर कंफ्यूज होते हैं कि जैसे ये पूरा स्टेटमेंट दीजिए, prove that if a line is drawn parallel to the one side. अब बच्चे बोलेंगे यार सर देखो ऐसा है कि बीपीटी तो आई नहीं, ये पता नहीं क्या ही आ गया। बट अगर आप इसको ध्यान से पढ़ो, एक एक स्टेटमेंट ध्यान से पढ़ो कि एक लाइन थी जो कि एक triangle की साइड से क्या थी, पैरेलल थी, और वो क्या कर रही थी, दो साइड्स को क्या कर रही थी, डिवाइड कर रही थी, किस में, सेम रेशो में डिवाइड कर रही थी। मतलब ये कुछ कुछ तो क्या लग रहा है, बीपीटी ही लग रहा है, मतलब ये है ही बीपीटी। बोला ये जा रहा है कि अगर एक triangle है तो उसमें अगर एक लाइन हम ड्रॉ करते हैं जो तीसरी साइड के पैरेलल या पहली साइड के पैरेलल है, तो बाकी दो साइड्स को इक्वल रेशियो में कट करती है। ये होती है आपकी बीपीटी, ठीक है। इसे बोला जाता है बीपीटी, मतलब बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम या फिर थेल्स थ्योरम लिखा भी है, basic proportionality theorem, Thales theorem and one of the most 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 important theorem. इसी का प्रूफ है आपके सिलेबस में और यही आती भी है। चलो तो इसका प्रूफ करवाते हैं। देखो ये इस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ही आपका बोर्ड में है। दिखा क्या है, यहां तक आपकी बीपीटी है, उसके बाद बीपीटी सॉल्व करने के बाद आपको यहां से लेके यहां तक क्वेश्चन सॉल्व करना है। ये आपका क्वेश्चन है जहां पे आपको क्या फाइंड करना है, यहां पे आपको फाइंड करना है ईसी की वैल्यू। अब ईसी कैसे आएगा, देखो जिसको बीपीटी आती होगी वो पहले ईसी सॉल्व कर देगा, लेकिन गलत, पहले आपको बीपीटी सॉल्व करना है, उसके बाद ईसी की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है, क्लियर है। तो स्टार्ट करते हैं बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, जो कि होती कैसे है सुनना। जैसे आप पेपर में कैसे पेपर में करोगे, आज हम उस तरीके से बताएंगे कि करना कैसे है, कैसे लिखोगे, कैसे प्रेजेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको सॉल्व करोगे। तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट भाई फिगर होती है, तो फिगर हमने सबसे पहले ड्रॉ कर ली। फिगर ड्रॉ करने के बाद भाई triangle आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको एबीसी लेना है एबीसी लो, पीक्यूआर लेना है पीक्यूआर लो, ठीक है। एक triangle एबीसी होता है जिसमें एक लाइन होती है पैरेलल किससे, भाई बीसी से। तो इसको हमने क्या बोला, इसको हमने बोला डीई। ठीक है, थ्योरम में क्या गिवन होता है, थ्योरम में यह बोला जाता है कि हमें यह बोला गया था कि एक लाइन है जो पहली साइड के पैरेलल है, थर्ड साइड के पैरेलल है, मतलब DE is parallel to BC। तो गिवन क्या होता है, जो आपका डीई है वो पैरेलल होता है बीसी से। ठीक है, इतना क्लियर है, ठीक है। आगे, आगे हमें प्रूव क्या करना होता है, प्रूव करना होता है कि जो लाइन है वो कट कर रही है नेक्स्ट बची हुई दो साइड्स को इक्वल प्रोपोर्शन में, इक्वल प्रोपोर्शन में मतलब इक्वल रेशियो में। तो प्रूव ये करना होता है कि AD बाय डीबी वो किसके बराबर होगा, AD बाय डीबी वो किसके बराबर होगा, AE by EC, AE by EC। ये हमें प्रूव करना होता है। अब इसको प्रूव करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती है कंस्ट्रक्शन की। कंस्ट्रक्शन मतलब हमें कुछ एज्यूम करना पड़ेगा, हमें कुछ मानना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं कर सकते भाई, कैसे करें, रेशियो निकालनी पड़ेगी। रेशियो के लिए क्या चाहिए, या तो एरिया चाहिए, अब दोनों का एरिया भी नहीं पता। एरिया ऑफ triangle क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट होता है। हाफ बेस तो है, बेस तो चलो कुछ भी मान लेंगे, बट हाइट कहाँ है, एल्टीट्यूड कहाँ है, तो मतलब एल्टीट्यूड बनाना पड़ेगा। तो यहां से हमने डी पॉइंट से एक एल्टीट्यूड बनाया, यहां पे इधर पे एल्टीट्यूड बनाया और इसको नाम दे दिया हमने एम, ठीक है, और इधर से एक एल्टीट्यूड बनाया और इसको नाम दे दिया हमने एन। और यहां हमने क्या लिखा है, लिखा है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में क्या लिखा है, कंस्ट्रक्शन में लिखा है कि जो आपका ई एन है वो क्या है, परपेंडिकुलर है एडी के, ठीक है, एंड ई एन परपेंडिकुलर है एडी के, और डी एम, डी एम क्या है, परपेंडिकुलर है एई के। ठीक है, क्लियर है सभी को, चलो अच्छी बात है, वेरी गुड। अब क्या, अब ये तो ठीक हो गया। अब एक और छोटी सी चीज करते हैं, यहां से डी पॉइंट को सी से जोड़ देते हैं, ई पॉइंट को डी से जोड़ देते हैं, ई को बी से। तो लिखना क्या है, join, join, uh, B to E and D to C. ठीक है, ये अब तक आपने ऐसे करना है। स्टार्ट करोगे तो इस तरीके से करोगे, पहला गिवन, फिर प्रूफ, फिर कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन के बाद दिखाओगे, फिगर दिखाओगे triangle. ठीक है, अब ये वैसे आपका एक पेज पे होगा, पूरा का पूरा एक पेज पे पूरा होगा, ठीक है, बट हमें नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए दोबारा से फिगर बनानी पड़ेगी, तो हम फिगर दोबारा से बनाते हैं और ये फिगर कुछ फटाफट बना देते हैं। अब क्योंकि आपको पता लग गया कि कैसे बना है, क्या बना है, तो हम फटाफट फिगर बना देते हैं इसकी। तो ये था हमारे पास ए, ये था बी, ये था सी, ये थी डी ई, ठीक है, ये है डी ई, और उसके बाद यहां से जा रही है ये एल्टीट्यूड, यहां से जा रहा है ये एल्टीट्यूड। इधर की तरफ क्या बनाया था हमने, ये बनाया था एन और ये बनाया था एम। ये है 90 डिग्री, ये है 90 डिग्री। अब सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम बात करते हैं लेफ्ट हैंड साइड की। किसकी? अच्छा, ये है left hand side. Left hand side बात करते हैं, इसको इससे ज्वाइन कर दिया, इसको इससे ज्वाइन कर दिया। तो हमने क्या निकाला है, area of, area of triangle. ध्यान से देखना, area of triangle A D E, A D E divided by area of triangle A ये रहा, डी ये रहा, ई ये रहा। दूसरा triangle D B E, D B E, ये क्या होता है, area of triangle half base into height. Area of triangle क्या होता है, हाफ बेस इनटू हाइट। तो पहला जो ऊपर वाला triangle है उसका हाफ बेस क्या होगा, बेस होगा ए डी। बेस क्या होगा, ए डी। अच्छा ठीक है, इसका एल्टीट्यूड क्या होगा, अगर बेस ए डी है तो इस पे 90 डिग्री कहां से फॉल कर रहा है, कौन सा एल्टीट्यूड है, तो वो होगा एन ई। वो क्या हो जाएगा, N E. Similarly divided by half D B E, D B E ये है, जहां पे बेस होगा डी बी, बेस क्या होगा डी बी, इनटू में अब इसका एल्टीट्यूड थोड़ा सा बता देते हैं कि क्या लोगे। देखो ये triangle है, इस बेस पे 90 डिग्री होना चाहिए, चाहे बेसिक उसको आप एक्सटेंड कर दो। अगर इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करो, थोड़ा सा आगे की तरफ जाओ तो देखो ये एन पे 90 डिग्री बन रहा है, है तो इसी पे ही है ना, थोड़ा सा एक्सटेंड बन रहा है। जब हम क्या बनाते हैं, ऑब्ट्यूज एंगल बनाते हैं, ऑब्ट्यूज triangle होता है तो उसका एल्टीट्यूड कहाँ होता है, अंदर की तरफ। जब एक्यूट होता है तो बाहर की तरफ, तो ये क्या है, बाहर की तरफ बन रहा है, तो इसमें भी एल्टीट्यूड क्या हो जाएगा, एन ई। तो ये भी कितना हो गया, एन ई। तो यहां से एक चीज हमें बड़े आसानी से पता लग गई कि area of triangle, area of triangle A D E and area of triangle D B E, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा A D by B D. ये triangle है यहां पे, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। क्या उठाया है, लेफ्ट हैंड साइड, लेफ्ट वो वाला हिस्सा, उधर वाला हिस्सा। अब इधर वाला उठा लिया, अब चलो उधर की बात करते हैं, मतलब राइट हैंड साइड की बात करते हैं। राइट हैंड साइड बात करते हैं तो यहां पे फिर हमें क्या यूज करना होगा, देखो ध्यान से, एरिया ऑफ, अब राइट हैंड साइड मतलब वो वाला बेस बनेगा, मतलब अब बनेगा triangle A E D, A E D divided by area of triangle E C D, E C D, तो ये क्या हो जाएगा, पहला बेस हाफ बेस होगा ए ई और जो आपका एल्टीट्यूड होगा वो होगा डी एम, ठीक है, डी एम लिख दिया, ठीक है, डिवाइडेड बाय ऐसे ही हाफ इनटू सी ई डी की अगर बात कर रहे हैं, सी या ई सी डी की बात कर रहे हैं, तो इसमें बेस क्या ले रहे हैं, ई सी ले रहे हैं, और जो एल्टीट्यूड होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डी एम। अब यहां से फिलहाल देखें तो आपका क्या से क्या कट रहा है, डी एम डी एम कट रहा है, हाफ हाफ कट रहा है, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका A E by A E by E C. तो यहां से दो चीजें समझ आई। पहली चीज तो ये कि area of these two is, इन दोनों का रेशियो इसके बराबर है और इन दोनों का रेशियो इसके बराबर है। जरा एक बार डिटेल में लिखते भी हैं यहां पे कि है क्या क्या, फाइंड क्या किया हमने, हमने फाइंड किया कि area of triangle A D E, A D E divided by area of triangle D B E, D B E, जो कि है एक्चुअल में किसके बराबर, A D by A D by D B, ठीक है। ये हमारी पहली इक्वेशन, ये हमने पहली इक्वेशन से प्राप्त किया, पाया। उसके बाद एरिया ऑफ triangle, कौन सा triangle, A E D, A E D divided by area of triangle क्या था, ई सी डी, ई सी डी, ये क्या आया था, ये आया है A E by E C, A E by E C. इतना सभी को समझ आया, सिंपल है, कुछ नहीं किया। अब तक हमने जो वैल्यू पुट करी थी वैल्यू पुट कर दी, जो हमें फर्स्ट और सेकंड मिला है वो हमने यहां लिख दिया है। अब इतना अगर सबको क्लियर है तो अब फिगर देखते हैं और अब फिनिशिंग पॉइंट पे आ गए हम, ठीक है। अब हम पहुंच गए हैं फिनिशिंग पॉइंट पे, ठीक है। ये है ए, ये था बी, ये था सी, फिर उसके बाद ये बनी थी हमारी पैरेलल लाइन जो कि थी डी ई, फिर उसके बाद ये बना था हमारा एक एल्टीट्यूड और ये दूसरा एल्टीट्यूड। ए डी के बाद ये था एन और ये था एम, ऐसा ही कुछ था, ठीक है। और यहां से हमने इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया था। तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखो, सिर्फ न्यूमरेटर न्यूमरेटर की अगर हम बात करें, न्यूमरेटर की ए ई डी और ए डी ई, ये तो triangle सेम ही है, ये दोनों triangles क्या है, सेम है, यही तो triangle बन रहे हैं ये दोनों। दोनों triangles को अगर पढ़ो देखो तो ये एक triangle और दूसरा वाला भी तो यही वाला triangle है, दूसरा वाला भी क्या है, यही triangle है, मतलब ये दोनों तो सेम है, ये वाला और ये वाला तो सेम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब फंस रहे हैं हम इधर और इधर, मतलब एक ये वाला triangle है ठीक है, ये वाला triangle, इसकी triangle की बात कर रहे हैं, और दूसरा वाला इस triangle की बात कर रहे हैं। तो इधर फंस रहे हैं, इधर की दिक्कत आ रही है। लेकिन यहां हमें याद आया नाइन्थ क्लास का कॉन्सेप्ट। नाइन्थ क्लास का कॉन्सेप्ट क्या था कि अगर टू triangles, दो triangles का सेम बेस होता है, सेम बेस, अब अगर बेस की बात करें तो दोनों triangle में ये डीई क्या है, डीई सेम बेस है, सेम बेस जो कि यहां क्या है, यहां फिलहाल डीई है। और दो triangles का अगर सेम बेस हो और वो दो पैरेलल लाइंस के बीच में पाया जाए, lies between two parallel lines, two parallel lines. अब टू पैरेलल लाइंस कौन सी है, डीई और बीसी के बीच में है, डीसी, डीई एंड बीसी के क्या है, बीच में है, तो ये इन दोनों का एरिया क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। triangle का एरिया क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। मतलब यहां से हम बोल सकते हैं कि एरिया ऑफ triangle कौन सा वाला, C E C D, E C D will be equals to area of triangle कौन सा वाला, D B E, D B E. देखो क्यों इक्वल होता है, दोबारा समझाते हैं। अगर दो triangle, आप लोगों ने, अ, नाइन्थ क्लास में ये पढ़ा होगा, प्रॉपर्टीज ऑफ क्वाड्रिलेटरल में पढ़ा होगा कि अगर दो triangles, अगर दो triangles का सेम बेस है, यहां पे सेम बेस आपको दिख रहा है डीई है, सेम बेस, दोनों का बेस क्या है, डीई है। अगर देखना चाहो ये, ये है डीई और ये है डीई, दोनों का सेम बेस क्या है, डीई है। अगर सेम बेस होता है और वो दो पै-, दो, दो triangles पैरेलल लाइंस के, दो पैरेलल लाइंस के बीच में लाई करती हैं, जहां पे डीई किसके पैरेलल है, बीसी के, इन दोनों के बीच में लाई करती हैं, तो उन दोनों का एरिया क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। ये दोनों एरिया क्या हो गए, इक्वल हो गए। अब यहां से हमने बोला कि भाई ये दोनों इक्वल है तो इन दोनों का एरिया भी क्या होगा, इक्वल होगा। मतलब यहां से हम बोल सकते हैं कि एरिया ऑफ triangle ये तो है ही इक्वल बाय यूजिंग प्रॉपर्टी, और ए डी ई वो किसके बराबर है, वो उसका एरिया किसके बराबर है, area of A D E A E D, A E D, ये क्या होंगे, बराबर होंगे। तो बाय फर्स्ट सेकंड और ये सब मिला के ये क्या बना है, ये बना है third. By first second and third, पहले से दूसरे से और तीसरे से हम क्या निकाल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं जो एडी बाय डीबी है वो एक्चुअल में किसके बराबर है, वो है एई, एई बाय ईसी के बराबर है। और ये होती है हमारी बीपीटी, ये होता है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, यही होता है हमारा Thales theorem, one of the important, very very important, very very important.
ठीक है, चलो स्टार्ट करें आगे। अब इसी से रिलेटेड आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस आते हैं, वो भी करवाते हैं, और इस पे एक कन्वर्स भी होता है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी भी होता है, वो भी करवाएंगे। ठीक है, ये समझ आया सभी को? सिंपल सी थ्योरम थी, प्रूव करके दिखा दिया आप लोगों को कि कैसे प्रूव होगी, क्या प्रूव होगी, क्या करते हैं, कैसे होते हैं, कैसे कैसे क्या क्या चीजें होती हैं। ठीक है, ये थी आपकी बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। अब इसके बाद आता है इसका कन्वर्स। कन्वर्स क्या होता है? जस्ट कन्वर्स का मतलब आप लोगों को पता होगा उल्टा। उल्टा मतलब कन्वर्स ये बोलता है कि अगर एक triangle है, ठीक है, अगर एक triangle है जिसमें हमने बोला ये है ए बी और ये है सी, ठीक है, ये है ए बी और ये है सी। अच्छा, यहां से हमने लास्ट जो क्वेश्चन था उसमें एक पार्ट आपके लिए छोड़ा है, वो क्या है, एक ईसी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। क्या फाइंड करनी थी यहां पे, हमें क्या फाइंड करना है, ईसी फाइंड करना है। ठीक है, अब आप लोगों को पता लग गया, क्या पता लग गया कि करना कैसे है। ठीक है, बीपीटी हमने प्रूव कर दी, बीपीटी प्रूव करने के बाद ये चीज करोगे जहां पे हम ये बोल सकते हैं कि A D, A D by D B will be equals to A E by E C. जहां हमें क्या फाइंड करना था भाई, ई सी फाइंड करनी थी, ई सी फाइंड करनी थी, सारी की सारी वैल्यूज गिवन है, वैल्यू पुट करो, आंसर पाओ अपने आप। तो ये है टू बाई थ्री, मतलब two by six, two by six को हम वन बाई थ्री बोल सकते हैं। ठीक है, ए ई की वैल्यू है थ्री और ई सी, ई सी फाइंड करना था तो ई सी की वैल्यू कितनी आ गई, नौ सेंटीमीटर। खत्म कहानी। यहां क्या लिखेंगे भाई, बाय यूजिंग बीपीटी। क्यों बाय यूजिंग बीपीटी? क्योंकि हमें पता है डीई पैरेलल है बीसी के। ठीक है, जब हमें पता है तो साइड्स क्या हो जाएंगे, इक्वल रेशियो में कट करेंगे, इक्वल रेशियो में कट करेंगे तो ये क्या है, BPT, basic by using basic proportionality theorem. अब ये क्वेश्चन जो आता है ना आपका, ये पूरा पूरा पांच मार्क्स का होता है, पांच मार्क्स का क्वेश्चन बनता है ये सीधा, फाइव मार्क्स डायरेक्ट, तीन मार्क्स की थ्योरम, दो मार्क्स का क्वेश्चन, या चार मार्क्स की थ्योरम, एक मार्क्स का क्वेश्चन। ठीक है, एक मार्क्स का क्वेश्चन, जस्टिफिकेशन अच्छी नहीं होगी क्वेश्चन के साथ, है ना, तो तीन दो होता है, चार एक भी हो सकता है। अब वो डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर कि क्वेश्चन कितना इलाबोरेट है। ये इतना इलाबोरेटेड क्वेश्चन नहीं है, डायरेक्टली सॉल्व हो सकता है, वैल्यू पुट करोगे सीधा खत्म आंसर। ठीक है, आई बात समझ। अब इसके बाद आती है आपकी कन्वर्स ऑफ बीपीटी, जो कि क्या होती है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी ये होती है, ये बताती है कि अगर कोई भी लाइन triangle की दो साइड को कट कर रही है, like this, this is DE, अगर ये डीई दो साइड triangle की कट कर रही है और इक्वल रेशियो में कट कर रही है, मतलब ये ऐसा कट कर रही है कि AD by DB is equals to AE by EC, then ये होता है गिवन, ठीक है। अगर ये होता है देन हम ये बोलते हैं बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी कि जो डीई होगा वो पैरेलल होगा बीसी के, ठीक है। ये आपकी कन्वर्स ऑफ बीपीटी होती है, कन्वर्स ऑफ थेल्स थ्योरम होती है, ठीक है, जो कि ये बोलती है कि अगर एक triangle में एक लाइन दो साइड्स, triangle की दो साइड्स को कट कर रही है इक्वल प्रोपोर्शन में, मतलब लाइक दिस, देन उसका मतलब ये होता है कि वो जो लाइन है वो तीसरी साइड से पैरेलल है। तीसरी साइड से पैरेलल मतलब DE is parallel to जो साइड कटी नहीं है, कटी कौन सी नहीं है भाई, बीसी नहीं कटी तो पैरेलल टू बीसी। अब इस थ्योरम से मैक्स टू मैक्स दो मार्क्स का या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस या एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। इस थ्योरम से आपका पता क्या आता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। मैक्सिमम कोशिश होती है यहां से objective type questions, max to max दो मार्क्स का आता है, ठीक है, नहीं तो एक मार्क्स का एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनता है, कंफर्म। अब ये भी बता दिया हमने कि कहां से क्या क्या बन रहा है। बीपीटी से पांच मार्क्स का एक क्वेश्चन, पांच मार्क्स वहां हो गए, नौ से दस मार्क्स का चैप्टर आता है, पांच मार्क्स वहां हो गए, एक या दो मार्क्स यहां से हो गए, ठीक है, एक या दो मार्क्स यहां से हो गए। अब वो एक या दो मार्क्स का क्वेश्चन, एक मार्क्स के तो लास्ट में बताएंगे कि भाई ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, वो आप करके देखना, कुछ एक आधा होमवर्क भी देंगे आप लोगों को, ठीक है। बट जो दो मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं ना, यहां से दो मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, वो कहां से आते हैं, किस टाइप के आते हैं, वो बताने लगते हैं। अब देखो इस टाइप का ये होते हैं दो, ये ज्यादा नहीं, सिर्फ मैक्स टू मैक्स दो मार्क्स का क्वेश्चन, टू मार्क्स का क्वेश्चन, ये थ्री मार्क्स में कंसिडर नहीं होता, ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स में कंसिडर नहीं होता है। क्वेश्चन क्या है, इजी क्वेश्चन होता है, नो डाउट इजी क्वेश्चन होते हैं, अनलेस एंड अनटिल आपको बीपीटी या कन्वर्स ऑफ बीपीटी आती है तो तो इजी रहेंगे, बट अगर आपको नहीं पता है तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, थोड़ा सा क्या हो जाता है, कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। एक छोटा सा नोट बच गया है, छोटे सा इंपॉर्टेंट पॉइंट बच गया है बीपीटी में, जो कि अभी थोड़ी देर में बताएंगे इसको करवाने के बाद, सिमिलैरिटी से पहले और इसको खत्म करवाने के बाद करवाएंगे कि जब हम कन्वर्स ऑफ बीपीटी करवाते हैं या बीपीटी करवाते हैं उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज होती है जो कि क्या होती है वो भी समझाएंगे, ठीक है। इतने आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करो और इसका आंसर दो, देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर दे पाते हैं, ठीक है। प्रूव करना है, सिंपल शो करके दिखाना है क्या क्या चीजें गिवन है। याद रखना जब triangle चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें, मैं बोलता हूं आपने triangle चैप्टर नहीं पढ़ा, पेपर में आया है, हाफ ईयरली में आया है, कोई बात नहीं, गिवन तो लिख के आओ, प्रूफ तो लिख के आओ, ठीक है। नहीं आया है समझाने के लिए हम बैठे हैं, बट फिर भी आपको नहीं समझ आया या आपने हमारी क्लास देखी नहीं, बट इतना समझ लो कि आप अगर गिवन लिख रहे हो तो प्रूफ लिख रहे हो तो भी आपका काम बन जाएगा।
तब भी आपको हाफ मार्क मिल जाएगा, एक मार्क्स मिल जाएगा, आधा मार्क्स मिल जाएगा, एक मार्क्स मिल जाएगा। कुछ नहीं मिलने से तो आधा और एक मार्क्स बहुत बढ़िया होता है, है ना। और अभी से ही इस चीज की आदत डालो कि अगर आप पेपर अटेम्प्ट कर रहे हो तो ये चीजें लिखो कि गिवन क्या है, क्वेश्चन में गिवन क्या है, प्रूफ क्या करना है, ठीक है, और थ्योरम कौन सी लगेगी, और अगर कंस्ट्रक्शन है तो कंस्ट्रक्शन, ठीक है, जैसे हमने बीपीटी थ्योरम प्रूव करके दिखाई बिल्कुल वैसे ही, ठीक है। आई बात समझ? चलो स्टार्ट करें। देखो गिवन क्या क्या है, गिवन हमें है in a figure A B C are a point of OP, ये सब गिवन है। बट इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पे, इंपॉर्टेंट चीज है कि जो ए बी है वो किसके पैरेलल है, पी क्यू के पैरेलल है, एक इंपॉर्टेंट। दूसरा क्या है, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि जो ए सी है वो किसके पैरेलल है, पी आर के पैरेलल है। ये है दो इंपॉर्टेंट चीजें जो एग्जामिनर को आपको बतानी है कि सर या फिर मैडम लिख के चीजें समझ आनी चाहिए कि सर मैडम हमें पता है कि क्वेश्चन में क्या गिवन है, ये गिवन है इंपॉर्टेंट। अब सारा मत लिखने बैठ जाना कि भाई ए बी सी पॉइंट है ये सारा का सारा उठा के लिख दो, नहीं, जो इंपॉर्टेंट है जो यूज होने वाला है, यूज क्या होने वाला है, ये दोनों चीजें यूज होने वाली है। भाई बीपीटी लगेगी या कन्वर्स बीपीटी लगेगी तो ऑब्वियस सी बात है पैरेलल वाला गिवन होगा। प्रूफ क्या करना है, प्रूफ तो आप लोगों को वैसे ही समझ आ जाएगा, या शो क्या करना है या प्रूफ क्या करना है। प्रूफ करना है कि जो बीसी है वो किसके पैरेलल होगा, वो क्यू आर के पैरेलल होगा। कंस्ट्रक्शन पार्ट होगा क्या, कंस्ट्रक्शन पार्ट कुछ नहीं होगा यहां पे, ठीक है। गिवन प्रूफ, दो चीजें, इतना भी मेंशन कर दोगे तब भी टीचर को लगेगा बच्चे को आता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, हमें यह प्रूफ करना है कि ये जो बीसी लाइन है, ये है बीसी लाइन, इसको थोड़ा सा दूसरे पेन से लेते हैं, ये है बीसी, ये जो बीसी लाइन है ये क्यूआर के पैरेलल होगी, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करें क्या, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो गिवन है वो क्या गिवन है कि ए बी पैरेलल है, ए बी पैरेलल है किसके, पी क्यू के। तो अगर हम देखें ए बी और पी क्यू के, ए बी और पी क्यू के, तो यहां पे अगर मैं सिर्फ इन triangle की अगर बात करूं, in triangle P O Q, P O Q, इसमें क्या गिवन है, इन triangle पी ओ क्यू हमें यह पता है कि जो ए बी है वो पैरेलल है पी क्यू के, जिसका मतलब क्या होगा, जिसका मतलब ये होगा, अब हम लगाएंगे बीपीटी, अब हम क्या लगाएंगे, बीपीटी, बीपीटी लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा O A divided by O A divided by P A, वो किसके बराबर हो जाएगा, O A divided by P A will be equal to O B divided by B Q.
ये है पहली स्टेटमेंट, ठीक है भाई। triangle हमने क्या लिया, पी ओ क्यू लिया, जिसमें हम बोल रहे हैं ए बी और पी क्यू क्या है, पैरेलल है। पैरेलल है तो यहां से हमने सीधा सीधा बोल दिया बाय यूजिंग बीपीटी। यहां लिखोगे by what, by using BPT लिखना पड़ेगा। कैसे हो गया, ऐसी हवा में थोड़ी हो गया, ऐसी थोड़ी हवा में हो गया है। क्या लगाया है भाई, बीपीटी थ्योरम लगाई है। अच्छा दूसरा क्या है, अब दूसरा हमें क्या गिवन है, दूसरा गिवन है कि एसी पीआर के पैरेलल है, एसी पीआर के पैरेलल है। कौन सा triangle, OPR. In triangle OPR क्या गिवन है, गिवन ये है कि जो एसी है वो किसके पैरेलल है, पीआर के पैरेलल है। फिर से क्या लगाएंगे, बीपीटी लगाएंगे, तो क्या हो जाएगा, OA बाय PA वो किसके बराबर हो जाएगा, OA बाय PA वो किसके बराबर हो जाएगा, OC by CR, OC by CR। ये हमारा क्या बना, सेकंड। रीजन क्या है इक्वल होने का, रीजन है BPT. By using BPT. BPT क्या बोलती है, बीपीटी बोलती है कि अगर एक triangle में एक लाइन पैरेलल है एक साइड के और वो क्या करेगी, नेक्स्ट टू साइड्स को इक्वल रेशियो में कट करेगी। तो यहां से ये गिवन था, गिवन से हमने बाय थ्योरम लगा के ये निकाल दिया, फिर थ्योरम लगा के ये निकाल दिया। अब, अब क्या, अगर आप फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को थोड़ा सा ध्यान से देखो या नजर मारो तो यहां पे एक चीज हमें कॉमन दिख रही है जो कि क्या है, ये वाली, ठीक है। इन दो भी ध्यान दे देखो, ये चीज क्या है, कॉमन है। तो बाय फर्स्ट एंड सेकंड हम क्या बोल सकते हैं, by first and second, first और सेकंड से क्या बोल सकते हैं, फर्स्ट और सेकंड से ये बोल सकते हैं कि जो आपका OB by BQ है, OB by BQ है वो किसके बराबर हो जाएगा, OB by BQ will be equals to OC by CR, OC by CR। अब ये आ गया इक्वल, तो फिगर पे जाते हैं वापस। OB ये है, ठीक है, यही आया है OB by BQ, कहां गया, OB by BQ, OC by CR। तो अगर आपने ध्यान दो, अब यहां पे triangle है OQR, तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, in triangle, in triangle OQR, OQR में अगर ये चीज इक्वल है तो हम क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं by converse of BPT, by converse of BPT. Converse of BPT क्या बोलती है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी ये बोलती है अगर कोई लाइन दो साइड्स, triangle की दो साइड्स को इक्वल रेशियो में कट कर रहा है, जो कि यहां दिखा रहा है इक्वल रेशियो में कट कर रहा है, यहां से देख लो this by this is equal to this by this, तो क्या होता है, वो जो लाइन है वो क्या होगी, तीसरी साइड्स के पैरेलल होगी, मतलब बीसी किसके पैरेलल हो जाएगी, क्यूआर के। यहां से हम क्या बोल सकते हैं, यहां से हम क्लियरली बोल सकते हैं कि by converse of BPT we can say that BC is parallel to, BC किसके पैरेलल होगी, triangle की तीसरी साइड की। तीसरी साइड कौन सी है, क्यूआर।
ये पैरेलल हो जाएगी। आया समझ? क्लियर है? सॉर्टेड? बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ठीक है, ये था आपका कन्वर्स ऑफ बीपीटी का क्वेश्चन। एक क्वेश्चन करवाया बीपीटी पे, एक क्वेश्चन करवाया कन्वर्स ऑफ बीपीटी पे। कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी हैं, वो भी करवाएंगे, बट वो आखिरी में करवाएंगे। ठीक है, सबको क्लियर है ना? देख लो ध्यान से कैसे हुआ, देख लो ध्यान से कि कैसे हुआ, कहां से हुआ, किस तरीके से करा। ठीक है, ये रहा। फिर उसके बाद triangle लिया, पहला वाला फिर दूसरा वाला, दोनों में फर्स्ट सेकंड। कैसे हुआ? बाय यूजिंग बीपीटी हुआ, बीपीटी से हुआ, बाय फर्स्ट एंड सेकंड ये चीज होगी, फिर ये चीज होगी और फिर ये हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, और फिर से एक और बड़ा प्यारा क्वेश्चन। अब ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ना, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, फोर स्टार इसलिए दिए हैं क्योंकि अकेला ये क्वेश्चन ट्रैपीजियम का, इसको हम by using criteria of similarity या फिर बीपीटी से भी यूज कर सकते हैं। और ये जो अकेला क्वेश्चन है ना, ये किस तरीके से आ सकता है? ये इस तरीके से आ सकता है, दो तरीके से। ये इस ऐसा बोल सकते हैं, कैसा बोल सकते हैं? सॉल्व इट बाय, कैसे सॉल्व करो? बाय यूजिंग बीपीटी या कन्वर्स ऑफ बीपीटी, या फिर कैसे सॉल्व करो? क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी से सॉल्व करो इसको। दोनों तरीके से इसको सॉल्व किया जा सकता है। इसीलिए अगर कंडीशन नहीं गिवन है तो अब तक हमने क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी नहीं बताया, तो इसको हम बाय यूजिंग बीपीटी करेंगे, बट इसको सिमिलैरिटी क्राइटेरिया से भी किया जा सकता है, इसलिए फोर स्टार क्वेश्चन है, नो डाउट, बड़ा ही प्यारा, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, समझना क्वेश्चन को क्या है। क्वेश्चन है, ऑब्वियसली बात है, एक ट्रैपीजियम है, ट्रैपीजियम हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, ट्रैपीजियम ड्रॉ कर दिया, और ये ट्रैपीजियम में एक पेयर पैरेलल होता है, तो ये एक पेयर को पैरेलल हमने दिखा दिया। ठीक है, यहां पे ए बी पैरेलल है सी डी के, कंडीशन के हिसाब से A B is parallel to D C. ठीक है, अच्छा बोला क्या गया है, in a trapezium given that कि दो साइड्स पैरेलल है, मतलब दो साइड्स पैरेलल है, ठीक है, हमें क्या बताना है, शो करना है कि ए ओ, अच्छा ए ओ मतलब इनकी डायगोनल्स भी बन रही हैं, ये बनेगा ऐसा, इसका इंटरसेक्टिंग पॉइंट क्या है, ये है ओ, ये क्या है ओ। तो लिख लेते हैं भाई, जैसा कि हमने अभी अभी बताया triangle में गिवन जरूर लिखना होता है। क्या है कि A B C D is a trapezium, ठीक है, जिसमें गिवन क्या है, गिवन ये है ए बी और डी सी पैरेलल है। ये लिखना जरूरी है, ये लिखना जरूरी है क्वेश्चन को। देखो ऐसा होता है जो आपको क्वेश्चन पेपर मिलता है वो टीचर के पास नहीं होता है, तो टीचर को कैसे पता लगेगा भाई क्वेश्चन में क्या था, टीचर को बताना पड़ेगा भाई ट्रैपीजियम। अब आप बोलोगे सर ट्रैपीजियम तो है ही, ट्रैपीजियम में वन साइड तो, एक साइड तो पैरेलल होती ही है, तो ये लिखने की क्या जरूरत है, ट्रैपीजियम लिख देते हैं, अपने आप समझ आ जाएगा। जरूरी थोड़ी है कि ए बी पैरेलल हो डी सी के, ऐसा भी तो हो सकता है कि ए डी पैरेलल हो बी सी के, एडी पैरेलल हो बीसी के, तो ये चीज लिखनी पड़ेगी कि क्या पैरेलल है, ठीक है। उसके बाद फिर प्रूफ, प्रूफ क्या करना है या शो क्या करना है, प्रूफ ये करना है कि जो ओ ए बाय बी ओ होगा वो किसके बराबर होगा, सी ओ बाय डी ओ के बराबर होगा। और जैसा कि हमने बताया इसको हम बीपीटी के थ्रू कर रहे हैं, तो हमें क्या लेना पड़ेगा, हमें triangle लेना पड़ेगा, ठीक है। अब हमने कौन सा triangle लिया, अब अगर हम ध्यान से देखें तो triangle, दो triangle बन सकते हैं, एक ये वाला, ये वाला, ये वाला एक, और दूसरा बन सकता है ये वाला, दूसरे पेन से मार्क करते हैं इसको, ठीक है, दूसरा triangle ये बन सकता है। बट अब यहां समस्या क्या आ गई, समस्या ये आ गई कि यार पैरेलल तो कुछ है ही नहीं, सिर्फ ए बी और डी सी पैरेलल है, सिर्फ ए बी और डी सी पैरेलल है, बाकी तो कुछ पैरेलल ही नहीं है। तो बीपीटी कैसे लगाएंगे, लगाएंगे कैसे लगाएंगे, कंस्ट्रक्शन से लगाएंगे। हमने बोला कि यहां पे हम क्या बना रहे हैं, यहां से नया पेन ले लेते हैं, ये हमने पैरेलल बनाया, इसको हम बोल रहे हैं ई, मतलब कंस्ट्रक्शन करा। कंस्ट्रक्शन करके हमने क्या बोला, एक ई ओ ई पॉइंट लिया है और ई को ओ से जोड़ा है, और हम ये बोल रहे हैं कि जो ई ओ है वो क्या है, वो ए बी के पैरेलल है। वो क्या है, ए बी के पैरेलल है। अगर वो ए बी के पैरेलल है तो हमें पता है ए बी और डी सी पैरेलल है, तो इसका मतलब ये तीनों आपस में क्या हो जाएंगे, पैरेलल हो जाएंगे। A O will be parallel to D C, A B के भी पैरेलल होगा, डी सी के भी पैरेलल होगा। गॉट इट, समझ आ गया, बहुत अच्छे। अब अगर ये पैरेलल है तो तो काम आसान बन गया। कैसे आसान बन गया समझाते हैं और अच्छे से। देखो अब फिगर बनाते हैं और और बढ़िया तरीके से इलाबोरेट करके समझाते हैं। ये हमारा ट्रेपीजियम ऐसा ही था कुछ, ये एक पॉइंट, ये था ए, ये था बी, ये था सी और ये था डी, ठीक है। इन दोनों को ज्वाइन करके हमारा इंटरसेक्टिंग पॉइंट आया था डायगोनल का, जो कि हम बोल रहे थे ओ, ये है ओ, और यहां से हमने कंस्ट्रक्शन से इसको बनाया था ईओ, ईओ बनाया था, ठीक है। अब ध्यान से देखना, दो triangle, पहला इन triangle, कौन सा triangle, A D C, A D C. यहां हमें क्या पता है, यहां हमें पता है कि जो ईओ है वो किसके पैरेलल है, ईओ डीसी के पैरेलल है। अगर ईओ डीसी के पैरेलल है तो यहां से क्या हो जाएगा, यहां से हो जाएगा AE, AE by ED will be equals to AO by OC, AO by OC. इतना समझ आया, क्यों आया, लिखना पड़ेगा by BPT, by using Thales theorem, ठीक है। अब दूसरा triangle की बात करते हैं। अब हमने लिया इन triangle, अब ये ले लिया भाई ईओ दोनों में आना चाहिए। अब वो कैसे आएगा, वो इस तरीके से, ये वाला ये ले लिया, अब ये ले लेते हैं ए डी बी, ए डी बी, ये वाला triangle देखो, ए डी बी, जहां पे ई ओ सेम आ रहा है, तो यहां हम क्या बोल सकते हैं, E O is parallel to A B. क्यों पैरेलल है? क्योंकि ए बी और डी सी पैरेलल थे, हमने कंस्ट्रक्शन करी थी, ए ओ को पैरेलल बनाया था, ए बी के, ए बी के पैरेलल बनाया था, तो डी सी के अपने आप पैरेलल चला गया, पैरेलल चला गया, तो यहां से फिर, फिर, फिर सॉरी, फिर क्या लगाया, फिर क्राइटेरिया लगाया हमने बीपीटी का, बीपीटी क्राइटेरिया लगाया, तो यहां से हम बोल सकते हैं A E by E D will be equals to B O by O D, B O by O D, और ये क्या है, रीजन इसका है by BPT, by using BPT. ये हमने बोला इक्वेशन नंबर वन, और इसको हमने क्या बोला, इक्वेशन नंबर टू। अगर आप इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू दोनों ध्यान से देखो तो आपको आधा काम वहीं हो जाएगा, आधा चीज वहीं समझ आ जाएगा। क्या देखो, ये चीज और ये चीज क्या है, सेम ही तो है, सेम है तो, तो हम क्या बोल सकते हैं भाई, A O, A O by O C वो किसके बराबर हो जाएगा, वो हो जाएगा B O by O D, वो किसके बराबर हो, इसके बराबर हो जाएगा। क्यों हुआ, by first and second, by first and second. ठीक है, हमें क्या प्रूव करना था, शायद यही प्रूव करना था, A O by B O equals to C O by D O. अच्छा सी डी नीचे आएगा, सी डी नीचे आएगा तो कोई बात नहीं, ये चीज आ गई, ये चीज आ गई। अगर ये इक्वल है तो यहां से हम सिंपल सा ये भी तो बोल सकते हैं, अगर ये इक्वल है तो ये भी इक्वल ही होगा, A O by B O is equals to C O by D O. भाई यहां से इसको ऐसे भी तो बोल सकते हैं, मतलब देखो अगर आपको नहीं समझ आया इसको समझा देते हैं। देखो मैंने बोला two by six is equals to, समझना, twelve by, twelve by thirty six, ये हमें गिवन है, तो हम इसको इस तरीके से भी बोल सकते हैं, अगर ये इक्वल है तो ऐसा भी तो इक्वल होगा कि two by twelve will be equals to six by thirty six. तो इसको इधर चेंज कर दिया, इसको उधर चेंज कर दिया, ये इसको यहां ट्रांसफर कर दिया, इसको यहां ट्रांसफर कर दिया, बात तो फिर भी इक्वल ही होगी भाई। दो बटा सिक्स, एक बटा तीन, एक बटा तीन, two by six, one by six, ये भी वन बाई सिक्स, बात तो इक्वल ही होगी। तो यहां से हमने प्रूव कर दिया एच पी। यहां से हम क्या बोल सकते हैं, हाँ जी बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है कि हो सकता है। ठीक है, आया सभी को समझ? ये था आपका बीपीटी से क्वेश्चंस, कन्वर्स ऑफ बीपीटी से क्वेश्चंस, एंड एक और जो कि बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जो कि फिर से बताएंगे इंपॉर्टेंट है, half yearly examination point of view से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फाइनल से तो है, है half yearly examination point of view से भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, चांसेस हैं, प्रबल चांसेस हैं, मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है इस क्वेश्चन के आने की। ठीक है, अब हम बताते हैं एक जो निष्कर्ष निकलता है यहां से, क्या निकलता है, एक आपका निष्कर्ष को हिंदी में क्या, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एक आपका रिजल्ट निकलता है यहां से। क्या रिजल्ट निकलता है, एक छोटा सा रिजल्ट ये निकलता है कि अगर अगर एक triangle, जैसा कि हमने बताया था बीपीटी से रिलेटेड ही है, ये triangle है, ठीक है, यहां पे ए बी सी है, ये ए बी सी है, और जैसा कि बताया है कि ये पैरेलल होगा, ये है डी ई, ये क्या है डी ई। तो यहां से बाय यूजिंग बीपीटी, ये तो आप लोगों को पता ही है कि जो A D by D B होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा ए ई बाय ई सी। ये तो होता ही है, ये तो आप लोगों को पता ही है, ये तो बी बी बीपीटी से होगा, बीपीटी से होगा। अब यहां पे एक और चीज हम बोल सकते हैं, ये भी बोल सकते हैं कि AD by AD by AB, AD by AB will be equals to AD by AB will be equals to AE by AE by EC। ये भी आपका होता है, ये रिजल्ट निकलता है। अब ये कैसे निकलता है, इन दोनों में प्लस वन करके, वो एक अलग केस है, वो एक इंपॉर्टेंट केस है, वो भी बताएंगे, बट जब एक टाइम बचेगा, वन शॉट रिवीजन करवा रहे हैं तो सारी चीजें एक क्लास में करवाना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है, बट यस यहां पे एक चीज तो ये करवा सकते हैं, तो ये आपका याद रखना नोट, ठीक है, ये चीज याद रखना कि अगर ये इक्वल है तो ये भी इक्वल होगा, ठीक है। अगर this by this is equal to this by this, then we can say that this by this will be equal to this by this, जो कि किस में काम आता है, सिमिलैरिटी ऑफ triangles में काम आता है, criterias of similarity of triangles में काम आता है, ठीक है। यहां BPT and Thales, BPT and converse theorem, converse of BPT आपका फिनिश हो जाता है, यहां पे होता है फिनिश, ठीक है। अब यहां से आपका आता है criteria of similarity of triangles. जैसा कि हमने बताया स्टार्टिंग ऑफ द क्लास में, क्या बताया था कि दो triangles को हम सिमिलर कब बोल सकते हैं, याद है कुछ? दो triangles को हम सिमिलर कब बोल सकते हैं? दो क्राइटेरिया से। पहला, जब सारे के सारे एंगल्स क्या हो, इक्वल हो, सारे के सारे एंगल्स क्या हो, इक्वल हो। पहला, सारे के सारे एंगल्स इक्वल हो। दूसरा कि सारी की सारी साइड्स क्या हो, इक्वल प्रोपोर्शन में हो। दोनों में से अगर एक भी क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है ना, तो आपका आधा काम वहीं हो जाता है, मतलब triangle सिमिलर है। पहला वाला सेटिस्फाई कर रहा है तो दूसरा वाला अपने आप सेटिस्फाई करेगा, दूसरा वाला सेटिस्फाई कर रहा है तो पहला वाला अपने आप इसको सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। चलो बहुत अच्छे, अब बात करते हैं क्राइटेरिया, अब बात करते हैं next phase of this chapter. ये पहला फेज बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी और कन्वर्स ऑफ बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी था पहला फेज। अब हम second phase of this chapter आ गए हैं, जिसमें क्या होता है, क्राइटेरिया ऑफ triangles होता है, जहां पे आप क्लियरली देख भी पा रहे हो एंगल ए और डी क्या होंगे, इक्वल होंगे। उसके बाद बी और ई इक्वल होंगे, सी और एफ क्या होंगे, इक्वल होंगे।
तो जाके आपका triangle क्या होगा, सिमिलर होगा। मतलब अगर A angle will be equals to angle D और एंगल बी किसके बराबर है, ई के बराबर है, और एंगल सी किसके बराबर है, एंगल एफ के बराबर है, तब जाके आपका triangle क्या होगा, तब जाके आपका triangle सिमिलर होगा। याद रखना सिमिलर होगा, ठीक है, याद रखना सिमिलर होगा। अब सिमिलर होगा तो सिमिलर होगा तो लिखा कैसे जाएगा, तो यहां पे हम बोल रहे थे कि लिखा कैसे जाएगा, लिखा ऐसे जाएगा। देखो triangle A B C, similar का साइन होता है ये, सिमिलर का साइन होता है ये कि A B C is similar to triangle, किस triangle के, triangle, याद रखना जो वर्टेक्स जो एंगल जिसके इक्वल गिवन है वो ही लिखना होगा। मतलब ए के नीचे क्या आएगा भाई, ए के बराबर क्या है, डी है, तो ए के नीचे डी आएगा। बी के बराबर क्या है, ई है, तो उसके नीचे ई लिखा जाएगा। ऐसे ही सी के बराबर क्या है, एफ है, तो एफ लिखा जाएगा। ऐसे होगा कि A B C is similar to D E F. आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई बच्चा अगर ऐसे कर रहा है कि हाँ भाई कोई बात नहीं है, सिमिलर ही तो है, तो क्या हो गया, सिमिलर टू triangle ऐसे लिख दिया आपने एफ ई डी, जिसका मतलब क्या निकलता है, जिसका मतलब ये निकलता है ए एंगल जो है वो एफ के बराबर है, बी एंगल जो है वो ई के बराबर है। ए क्या एफ के बराबर है? नहीं, तो ये गलत है, ये चीज गलत है, ये चीज सही है। इसीलिए हमने थोड़ा सा जोर दे के यहां पे बोला है कि जो एंगल जिसके बराबर है या जो वर्टेक्स जिसके बराबर है उसके नीचे वही आएगा। इस पे एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बनता है, यहां से आता है एक मार्क्स का क्वेश्चन। देख लो हर चीजें बताते चल रहे हैं। बीपीटी पांच मार्क्स, थेल्स थ्योरम दो से एक मार्क्स, सिमिलैरिटी ऑफ क्राइटेरिया, अभी थ्योरम्स पे तो गए ही नहीं है, उससे पहले ही एक मार्क्स का क्वेश्चन यहां से बन जाता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनता है। कुछ इस तरीके से बनता है कि एबीसी triangle किसके साथ सिमिलर होगा, ऑप्शन दे दिए जाते हैं, ऐसे ही दे दिए जाते हैं D E F, E D F और उसके बाद एफ ई डी, और यहां चेंज कर दिया जाएगा बी ए सी, ठीक है, वो चीज चेंज कर दी जाती है आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए। बट कंफ्यूज नहीं होना है, चीजों को कंफ्यूजन नहीं लेनी है, क्योंकि अगर आप कंफ्यूज हुए तो फिर खेल खत्म, वहीं वो वन मार्क्स जो फ्री में मिल रहे थे वो चले जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान लगाना है, काम आसान हो जाएगा। क्या हो जाएगा, काम बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। चलो तो पहला क्राइटेरिया बताते हैं कि हम triangles को किस तरीके से सिमिलर कर सकते हैं। सिंपल एक तो बता दिया कि सिमिलर कब होते हैं, या तो सारे के सारे एंगल्स इक्वल हो या सारी की सारी साइड्स क्या हो, सिमिलर हो। ये तो क्राइटेरिया होता है सिमिलर देखने का, वर्बली देखने का। बट एक्चुअल में थ्योरम्स कौन कौन सी होती हैं? पहला जो कि आपकी सिक्स कन्वर्स ऑफ बीपीटी के बाद नेक्स्ट थ्योरम होती है, वो क्या होती है, triple A criteria of similarity, जिसमें बोला जाता है, सुनना स्टेटमेंट को ध्यान से सुनना, स्टेटमेंट आप पढ़ भी सकते हो, पढ़ सकते हो, समझ सभी को आ जाएगी। सिंपल हम बता देते हैं कि अगर दो triangles में corresponding angles, corresponding angles word समझना, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स दूसरे triangle के साथ क्या होंगे, equal. If in two triangle corresponding angles are equal, हाँ कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स अगर इक्वल हैं, देखो रिलेट, देखो रिलेशन, देखो रिलेशन, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स अगर इक्वल हैं तो triangle सिमिलर नहीं बोला अभी, तब क्या होगा, साइड होंगी इक्वल रेशियो में, साइड क्या होंगी इक्वल रेशियो में, तब जाके triangle क्या होगा, सिमिलर होगा, तब जाके triangle क्या होगा, सिमिलर होगा। समझ रहे हो बात को? देखो जैसे यहां पे दो triangle है, अब आप लोगों को इतना तो समझ ही आ गया होगा। अब जैसे इसको मैंने बोला ए, इसको बोला बी, इसको बोला सी, इसको बोला पी, इसको बोला क्यू, इसको बोला आर। अगर, अगर एंगल ए किसके बराबर है, एंगल पी के बराबर है, एंगल क्यू किसके, एंगल बी किसके बराबर है, ये है ए, एंगल बी किसके बराबर है, एंगल क्यू के बराबर है, एंगल सी किसके बराबर है, एंगल आर के बराबर है, तब, तब क्या होगा, वैसे लिख सकते हैं triangle सिमिलर होगा, बट स्टेटमेंट के हिसाब से तब जाके साइड्स क्या होंगी, इक्वल प्रोपोर्शन में होंगी। कौन सी साइड भाई, A B by P Q, याद रखना A B by P Q, B C by Q R is equals to A C by P R. ठीक है, ध्यान दे रहे हो? देखो ए के नीचे पी, बी के नीचे Q, A P B Q C R, C के नीचे आर, बी के नीचे क्यू, ए के नीचे पी, सी के नीचे आर। तो ये चीज याद रखनी इंपॉर्टेंट होती है, ये चीज याद रखनी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होती है आपकी। ये दोनों, ये triangles के एंगल्स, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे तो साइड्स क्या होंगी, इक्वल प्रोपोर्शन में होंगी, इक्वल प्रोपोर्शन में होंगी, तब जाके आपका triangle क्या होगा, सिमिलर होगा। तब जाके हम बोल सकते हैं कि triangle A B C is similar to triangle P Q R. ठीक है, आया समझ? ये था पहला क्राइटेरिया सिमिलैरिटी का, जिसे हम बोलते हैं triple A criteria. Triple A criteria क्यों बोलते हैं? क्योंकि तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल हैं, तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल हैं, तो हम क्या बोल सकते हैं, ट्रिपल ए क्राइटेरिया, तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल हैं तो triangles के triangles क्या हैं, सिमिलर हैं। ठीक है, अब इससे रिलेटेड एक छोटा सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बड़ा ही छोटा, बड़ा प्यारा, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है और इसी क्राइटेरिया पे है, इसी क्राइटेरिया पे है। थोड़ा सा आपको टाइम देंगे, थोड़ा सा हम पानी पियेंगे, थोड़ा सा आपको टाइम देंगे आपको सॉल्व करने का, देखते हैं कितने बच्चे इसको सॉल्व कर पाते हैं। हम्म, जो क्राइटेरिया है उसी पे ये क्वेश्चन है, जो क्राइटेरिया है उसी पे ये क्वेश्चन है। ठीक है, सिंपल सा बोला क्या गया है, बोला गया है एक फिगर है जिसमें पी क्यू, ये पी क्यू है और ये आर एस है, ये दोनों क्या है, पैरेलल है, पैरेलल है। गॉट इट, समझ गए, अच्छी बात है। प्रूव क्या करना है भाई, ये वाला triangle और ये वाला triangle क्या होगा, सिमिलर होगा।
यहां इंपॉर्टेंट चीज, पी एस के साथ होगा, ओ ओ के साथ होगा, क्यू क्यू के साथ होगा, क्यू किसके साथ होगा, क्यू के साथ होगा। ये ध्यान देने वाली बात है, ये क्या है, ध्यान देने वाली बात है, इंपॉर्टेंट बात है। बट यहां कैसे करें, हम बोल रहे हैं क्राइटेरिया लगेगा ट्रिपल ए का। क्राइटेरिया किसका लगेगा, ट्रिपल ए, मतलब तीनों के तीनों एंगल दिखाने हैं इक्वल। यहां तो कुछ भी नहीं गिवन है, क्या ही करें इसमें, बड़ी समस्या है। तो देखो ध्यान से, पहले तो हम आपको बताते हैं नाइन्थ क्लास में जब आपने लाइंस एंड एंगल्स करा था, वहां पढ़ा था वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। यहां वर्टिकली अपोजिट एंगल्स दिख रहे हैं, जब दो स्ट्रेट लाइंस आपस में इंटरसेक्ट करती हैं तो वो क्या बनाती हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, और ये क्या होंगे, इक्वल होंगे। मतलब P O Q will be equals to R O S. चलो ठीक है, एक तो पता लग गया, बाकी दो, भाई एक एंगल से थोड़ी ना triangle सिमिलर हो जाता है, बाकी दो कहां हैं, बाकी दो भी यही हैं। ध्यान से देखो, लाइंस एंड एंगल्स में पैरेलल लाइंस वाली प्रॉपर्टी क्या पढ़ी थी, जब दो लाइंस, यहां पे हमें गिवन है कि P Q is parallel to Q S, R S, sorry P Q किसके पैरेलल है, आर एस के पैरेलल। अगर ये पैरेलल होता है तो, तो एक ट्रांसवर्सल लाइन जा रही है तो ये वाला एंगल जो होगा वो इस वाले एंगल के साथ इक्वल होगा। आया समझ? ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, equal. Reason, alternate interior angles. Reason क्या होता है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। अच्छा मैं इसको और डिटेल में समझा के बताता हूं। ये थोड़ा सा आपको ऐसा लग रहा है ये वर्टिकल पोजीशन में, हॉरिजॉन्टल पोजीशन में होगा ना तो और अच्छे से समझ आ जाएगा। तो देखो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में इसको लेटाते हैं, लेटा दिया, ये दो लाइन है, ये पैरेलल है, तो है क्या, यही तो चीज है, ये वाला और ये वाला एंगल, ये वाला और ये वाला एंगल, इसको हमने ऐसे कर दिया। अब ये क्या बना, ऐसा ही तो बना। क्या होता है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है, तो ये भी इक्वल हो गया। अच्छा अगर ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया है तो ये भी तो इक्वल हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, इक्वल। रीजन, फिर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अब करोगे कैसे, ये तो हमने बता दिया कि भाई ये ये था, ये ये था, तो यहां लिखोगे गिवन। गिवन क्या है, गिवन ये है कि जो PQ है वो पैरेलल है RS के। अगर आप यहीं ये भी लिख दो कि ये वाला एंगल इसके बराबर है, ये वाला एंगल इसके बराबर है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, तब भी ठीक है, नहीं लिखो तो भी ठीक है, ठीक है। गिवन क्या है, ये गिवन है। प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है कि भाई triangle क्या होगा, सिमिलर होगा। कौन सा triangle, triangle POQ similar to triangle SOR। ये चीज दिखानी है, ये दिखानी है। चलो लिखें, in triangle POQ and triangle, दूसरा triangle क्या है, SOR। अब आप लोग आसानी से बता सकते हो, आसानी से इसको क्लियर कर सकते हो कि क्या है। यहां पे हम बोल सकते हैं, चलो भाई नेक्स्ट पे जाओ, यहां पे हो जाएगा एंगल POQ P O Q will be equals to angle P O Q. याद रखना पी ओ क्यू ले रहे हैं, पी के साथ क्या इक्वल बताया था, एस बताया था, तो लेंगे एस ओ आर, तो इसके साथ क्या लेंगे, एस ओ आर। रीजन लिखना पड़ेगा आपको, एग्जामिनर को बताना पड़ेगा कि आपको आता है, क्यों है, वर्टिकली अपोजिट एंगल। अच्छा ये मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, आप पूरा पूरा लिखना, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ठीक है, आप पूरा पूरा लिख सकते हो कि वर्टिकली अपोजिट एंगल, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, आगे पी एंगल और एस एंगल क्या हो जाएगा, इक्वल। यहां से हम क्या लिख सकते हैं, एंगल पी और एंगल एस इक्वल हो जाएगा, alternate interior angle. Similarly Q और आर, क्यू और आर वो क्या हो जाएंगे, वो भी इक्वल हो जाएंगे, ये भी सेम अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ये भी क्या है, अल्टरनेट इंटीरियर्स एंगल, ठीक है। अब यहां से अगर आप ध्यान दो, तीनों के तीनों एंगल्स क्या हैं, इक्वल हो रहे हैं, तो यहां से क्या हो जाएगा, triangle पी ओ क्यू, यही था पी ओ क्यू, पी किसके साथ इक्वल है, एस के साथ, तो ये सेटिस्फाई भी कर रहा है, पी किसके साथ सेटिस्फाई कर रहा है, एस के साथ, तो हम बोल सकते हैं P O Q is similar to triangle S O R, S O R by which criteria, by triple A criteria. किस क्राइटेरिया से, ट्रिपल ए क्राइटेरिया से। यहां से चलो एक और चीज आती है, सिंपल सा क्वेश्चन था, बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, जहां पे आपको टेस्टिंग करनी थी किसकी, ट्रिपल ए क्राइटेरिया की, similarity of triple A criteria की टेस्ट करना था कि भाई होता है कि नहीं होता है। चेक कर लिया, बिल्कुल होता है। यहां से हम ये भी बोल सकते थे कि triangles के जो साइड्स होंगे वो क्या होंगे, इक्वल प्रोपोर्शन में होंगे, वो आप लोगों को पता लग गया होगा कि भाई किसको क्या लेना है, this by this, this by this, this by this, वो आप लोगों को पता लग गया होगा। सिंपल यहां से क्या ले सकते हैं, अगर हम यहां सिमिलर कहां दिखाया, सिमिलर ये करके दिखा रहे हैं, तो इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, कैसे कि भाई P O by S O is equals to O Q by O R is equals to P Q by S R. इसको हम इस तरीके से भी बोल सकते थे। चलो ये तो हो गया आपकी थ्योरम, जो कि क्या बोलती थी, अगर तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल हैं तो साइड्स क्या होंगी, इक्वल प्रोपोर्शन में होंगी, तब triangles क्या होंगे, सिमिलर होंगे, ठीक है। अब यहां से हमें एक और चीज समझ आती है, क्या चीज समझ आती है वो स्क्रीन पर भी आपको दिख रही है, क्या कि अगर दो एंगल भी इक्वल हो ना किसी भी triangle के, अगर दो एंगल भी इक्वल होते हैं तब भी हम बोल सकते हैं triangle सिमिलर है। क्यों? तीसरा तो अपने आप ही इक्वल हो जाएगा, ठीक है, तीसरा तो अपने आप ही इक्वल हो जाएगा। कैसे समझाते हैं, देखो ये है एक triangle, ठीक है, ये है दूसरा triangle इसका, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि ये है मेरा एक्स एंगल और ये है मेरा वाई एंगल, ये है मेरा एक्स एंगल एक्स डिग्री का और ये है मेरा वाई एंगल। बस मेरे को दो ही पता है, मेरे को क्या पता है, सिर्फ दो ही पता है कि ये एक्स है, ये एक्स है, ये वाई है, ये वाई है। बाकी क्राइटेरिया क्या होता है, ट्रिपल ए का क्राइटेरिया होता है, फुलफिल ही नहीं कर रहा। But by angle sum property अगर हम इस एंगल को निकालने जाएं, इस एंगल को निकालने जाएं, वो क्या आएगा, 180 माइनस का एक्स माइनस का वाई।
यही आएगा। अच्छा ठीक है, चलो अगर इसकी बारी निकालने की, ये भी कितना आएगा, ये भी तो इतना ही आएगा, x है y है वो भी कितना आएगा, 180 माइनस का x माइनस का y, एंगल सम प्रॉपर्टी से यही आएगा ना, एक सौ एक्स माइनस एक सौ अस्सी माइनस एक्स माइनस वाई। तो इसका मतलब ये है कि हम ये भी बोल सकते हैं यहां से कि ट्रिपल ए क्राइटेरिया तो होता होता है, ट्रिपल ए क्राइटेरिया तो होता होता है, वो तो है, उसकी तो थ्योरम है, बट हम यहां से ये भी बोल सकते हैं अगर दो एंगल भी किसी दो triangles में इक्वल है तो वो दो triangles को हम सिमिलर प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि तीसरा एंगल तो अपने आप इक्वल हो जाएगा 180 माइनस एंगल वन एंगल टू, ठीक है। तो ये भी एक और क्राइटेरिया बन गया, double A criteria of similarity. क्या बन गया, ये भी एक और क्राइटेरिया बन गया, double A criteria of similarity, ठीक है, समझ आया। चलो एक और, अब ट्रिपल ए के बाद नेक्स्ट क्राइटेरिया आता है आपका ट्रिपल एस का। ट्रिपल एस मतलब तीनों की तीनों साइड्स क्या है, इक्वल रेशियो में है। जहां पे बोला क्या जाता है, अगर तीनों की तीनों साइड्स इक्वल रेशियो में है तो एंगल्स क्या होंगे, इक्वल होंगे, तब जाके triangles क्या होगी, सिमिलर होगी। वही चीज बताई है, ठीक है। मतलब ए ये रहा, बी ये रहा, सी ये रहा, पी ये रहा, क्यू ये रहा और आर ये रहा। तो होता क्या है, होता ये है कि ए बी अब की बार गिवन है कि A B by P Q अगर किसके बराबर है, A B by P Q किसके बराबर है, A C by P R के बराबर है और B C by Q R के बराबर है, तब जाके, तब जाके अगर ये है तब जाके एंगल ए एंगल पी के बराबर होगा, एंगल बी एंगल क्यू के बराबर होगा, एंगल सी एंगल आर के बराबर होगा, तब जाके triangle आपका सिमिलर होगा, तब जाके आपका triangle क्या होगा, सिमिलर होगा। मतलब triangle A B C will be similar to triangle P Q R. और इस क्राइटेरिया को क्या बोला जाता है, तीनों की तीनों साइड सिमिलर है तो तीनों की तीनों साइड्स क्या है, इक्वल रेशियो में है तो इक्वल प्रोपोर्शन में है तो इसको बोला जाता है S S S criterion of similarity, ठीक है, ट्रिपल एस क्राइटेरिया, जहां पे ये चीज हमें गिवन होती है, हमें triangle को सिमिलर कर देना होता है, अगर triangle सिमिलर है तो ये चीज अपने आप आ जाती है, एंगल्स इक्वल है, ठीक है, क्लियर। फंडा सिंपल, स्टेटमेंट पढ़ लो बेशक अगर कोई डाउट है तो। स्टेटमेंट है if in two triangle sides of one triangle are proportion to, proportion to, proportion का मतलब ही समझा रखा है, same ratio, same ratio the sides of the other triangles then their corresponding angles are equal, then उसके corresponding angles क्या होंगे, इक्वल होंगे, तब जाके triangle क्या होगी, सिमिलर होगी, तब जाके triangles क्या होगा, सिमिलर होगा। अब ट्रिपल एस क्राइटेरिया पे एक क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, ट्रिपल एस क्राइटेरिया पे इसका देखो फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि आप क्वेश्चन के साथ थ्योरम को कनेक्ट कर पाओगे, थ्योरम के साथ क्वेश्चन को कनेक्ट कर पाओगे, तो समझना आसान हो जाएगा। समझना क्या हो जाएगा, थोड़ा सा आसान हो जाएगा। चलो इसका देखते हैं, फाइंड करना है एंगल पी। फाइंड क्या करना है, एंगल पी फाइंड करना है। देखते हैं कितने बच्चे सॉल्व कर पाते हैं। हम्म, शाबाश, बहुत अच्छे। देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन को वैल्यू सॉल्व कर पाते हैं। ठीक है, हम्म, हाँ जी बोलिए। देखो सिंपल सा है, आपको चेक करना है कि साइड्स क्या इक्वल प्रोपोर्शन में है। ऑब्वियस सी बात है इक्वल प्रोपोर्शन में होंगी, बट कौन सी किसके साथ, इंपॉर्टेंट चीज बता रहे हैं, कौन सी किसके साथ। एक बार आपको यह पता लग गया कि कौन सी किसके साथ है, फिर तो काम आसान हो गया। फिर काम क्या हो जाएगा, काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। तो यहां पे अगर हम देखें, ये देखो सिक्स और ये है ट्वेल्व, देखना तो मैंने बोला बीसी बाय पी क्यू वो कितना है, वन बाई टू है। वो कितना है, one by two. BC by याद रखना पी क्यू लिया है, ठीक है। अच्छा उसके बाद आगे लिया, आगे क्या लिया, बीसी के बाद ये है थ्री रूट थ्री और ये है सिक्स रूट थ्री। तो मैंने बोला AC by AC by R P, AC by R P. तो यहां से ये भी कितना बन जाएगा, ये भी वन, वन बाई टू बन जाएगा, ये भी कितना बन जाएगा, ये भी वन बाई टू बन जाएगा। चलो तीसरी साइड भी ले लेते हैं, तीसरी साइड का भी क्रॉस चेक हो जाएगा। तो तीसरी साइड क्या है भाई, यहां से है A B, A B by R Q, A B by R Q. अगर 3.8 डिवाइडेड बाय 7.6 करो तब वन पॉइंट वन बाई टू ही आता है, 0.5 आता है। तो ये भी कितना आ जाएगा, ये भी इतना ही आ जाएगा, ये भी कितना आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। अब यहां मैक्सिमम बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि कौन सा triangle किसके साथ लेना है, भाई कौन सा triangle किसके साथ लेंगे, अब कंफ्यूजन हो जाएगी क्योंकि यहां क्या होगा, मैशअप हो गया है, यहां क्या हो गया, मैशअप हो गया। बट इस जो भसड़ हुई है, मतलब थोड़ा मैशअप हुआ है जो, इसको कैसे सही करना है वो भी समझा देता हूं। देखो ए सी ए बी, ठीक है, पहले मैंने ए एंगल लिया, मैं बोल रहा हूं triangle, ये ट्रिपल एस क्राइटेरिया से सिमिलर तो हो गया, बट कौन सा triangle किसके साथ सिमिलर है वो चेक करना है, वो बताना है पहले। ए दोनों में ए क्या है, कॉमन है, तो दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में आप देख रहे हो आर कॉमन है, मतलब ए आर के साथ है। A B C is similar to which triangle, A होगा आर के साथ, ए किसके साथ होगा, आर के साथ होगा। भाई ए ये रहा, ए ये रहा, दोनों में कॉमन क्या है, आर यहां है, आर यहां है। आ गया समझ?
ये आसान है। अच्छा, दिखा हम स्लो रहे हैं बट आप ऑब्जर्व अच्छे से कर पाओगे। जैसे कि अब यहां देख लो भाई, सी दोनों में ऊपर है, यहां दोनों में क्या है, पी, मतलब सी के साथ क्या आएगा, पी आएगा। सी के साथ क्या आएगा, पी, मतलब यहां क्या लग जाएगा, पी। इसको थोड़ा सा दूसरे डार्क पेन से करते हैं, ठीक है, ये लग जाएगा पी। तो आर पी, बीच में क्या बचा, क्यू। और बी का अगर चेक करना चाहो, बी का क्रॉस चेक भी कर लो, बी यहां है, बी और यहां बी, देखो दोनों में क्यू, दोनों में बी आ रहा है, दोनों में क्यू। तो यहां से हम बोल सकते हैं कि जो हमारा triangle, कौन सा triangle, triangle A B C होगा, वो सिमिलर होगा किस triangle के साथ, आर क्यू पी के साथ। जिसका मतलब क्या होगा, जिसका मतलब ये होगा कि जो एंगल पी होगा वो एंगल सी के बराबर होगा। एंगल पी किसके बराबर होगा, एंगल सी के बराबर होगा। क्यों, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। क्यों, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। ये चीज चेक करनी है, ये इंपॉर्टेंट है। अब हमें क्या फाइंड करना था, पी फाइंड करना था। भाई हम बोल रहे हैं पी किसके बराबर है, सी के बराबर है, ए किसके बराबर बोल रहे हैं, आर के बराबर है, और बी किसके बराबर बोल रहे हैं, क्यू के बराबर है। हमें फालतू चीजें फाइंड तो करनी नहीं थी, लेकिन चलो बता दिया। तो यहां से पी एंगल सी के बराबर है, एंगल सी एक्चुअल में है किसके बराबर, एंगल सी निकाल लो। एंगल सी निकाल सकते हो, सभी बच्चे निकाल सकते हैं एंगल सी तो मेरे ख्याल से। अब एंगल सी तो सारे बच्चे निकाल सकते हैं भाई। एंगल ए कितना है, एंगल ए है 80, एंगल बी है 60, ठीक है। By angle sum property angle C की आपकी वैल्यू आ जाएगी, कितना हो जाएगा, 40 डिग्री, 40 हो जाएगा। ये 140 होता है, वो कितना बन गया, 40। तो इन सब का सम किसके बराबर होता है, ये तो पता ही है ना आप लोगों को भाई, एंगल ए प्लस में एंगल बी प्लस में एंगल सी, ये कितना होता है, 180 डिग्री के बराबर, angle sum property of a triangle. तो यहां से एंगल सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 180 में से माइनस करेंगे 80, 100, 100 में से 60 माइनस करेंगे कितना हो गया, 40, 40 डिग्री। हमें सी फाइंड नहीं करना था, पी फाइंड करना था, बट सी किसके बराबर है, पी के बराबर। तो पी एंगल कितना हो गया, 40 डिग्री। आंसर कितना होगा, सिंपल 40, 40 डिग्री के बराबर होगा। पी कहां है, ये रहा, ठीक है। ऐसे ये ऐसे आएंगे ऑब्जेक्टिव मार्क्स क्वेश्चन, यहां से भी एक मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ सकता है। ये भी नो डाउट एक कंटेंडर है, बड़ा अच्छा कंटेंडर है एक मार्क्स के क्वेश्चन के लिए, ठीक है, एक मार्क्स के क्वेश्चन के लिए नो डाउट। तीनों थ्योरम्स में से एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बनेगा बनेगा। तीन थ्योरम कौन सी है, बीपीटी कन्वर्स, बीपीटी का कन्वर्स, ठीक है, ट्रिपल एस और ट्रिपल ए। अच्छा एक और बच रही है अब, क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी एक और बच रहा है अभी हमारा, एक और बच रहा है, ध्यान देना, एक और है अभी, ठीक है, दो करवा दी, एक और बच रही है। इसमें थोड़ा इंपॉर्टेंट ध्यान देना, अच्छा है, अच्छा था, बढ़िया था, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, अब लास्ट थ्योरम आती है आपकी क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी की, side angle side criteria. Side angle side criteria, तीन क्राइटेरिया होते हैं।
पहला ट्रिपल ए क्राइटेरिया, तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल होंगे तो triangles क्या होगा, सिमिलर होगा। दूसरा तीनों के तीनों साइड्स ट्रिपल एस क्राइटेरिया, जिसमें बोला जाता है तीनों की तीनों साइड्स क्या होंगी, अगर इक्वल प्रोपोर्शन में होंगी दूसरे triangle के साथ तो triangle क्या होगा, सिमिलर होगा, एंगल्स इक्वल होंगे। अब चौथा क्राइटेरिया क्या है, सॉरी तीसरा क्राइटेरिया क्या है, वैसे चौथा हुआ ये, एक बीच में डबल एंगल बताया था हमने, दो एंगल्स इक्वल होते हैं तो क्या हो जाता है, triangle फिर भी सिमिलर प्रूव कर सकते हैं हम, ठीक है। अब ये देखो 6.5 थ्योरम नंबर, थ्योरम बोलती है कि अगर एक मिनट की वेटिस, एक मिनट की वेटिस नहीं बोलती थ्योरम, थोड़ा सा गला सूख गया, ठीक है। थ्योरम बोलती है कि अगर दो triangle हैं, और ये ए बी सी बहुत बार हो गया है, है ना, ये है पी, ये है क्यू और ये है आर, अगर ये triangle है हमारे दो, तो इन triangle में अगर एक एंगल इक्वल है, सुनना ध्यान से, एक एंगल, अगर मैं बोल रहा हूं एंगल ए और एंगल पी इक्वल है, तब इनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, मतलब इससे बना हुआ जो साइड होगा, एंगल नहीं साइड, मतलब ये वाली साइड और ये वाली साइड, इसके लिए ये वाली साइड और ये वाली साइड क्या होनी चाहिए, इक्वल रेशियो में होनी चाहिए। मतलब, मतलब कि ये कि दो साइड अगर इक्वल प्रोपोर्शन में है और उनसे बना एंगल अगर इक्वल है, तब जाके triangle हम, सॉरी, तब जाके हम triangle को क्या बोल सकते हैं, तब भी जाके हम triangle को सिमिलर प्रूव कर सकते हैं, तब भी हम triangle को सिमिलर प्रूव कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। समझना क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं हम, हम ये कहने की कोशिश कर रहे हैं अगर एंगल ए किसके बराबर होगा, एंगल पी के बराबर होगा। एंगल ए किस दो वर्टिसेस से बना है, एंगल ए बना है ए बी से, ए सी से। एंगल पी किससे बना है, पी क्यू से और पी आर से। तो एंगल ए अगर इक्वल है तो यहां पे ऐसा कुछ होना चाहिए, A B by P Q will be equals to A C by A C by P R, ये ऐसा होना चाहिए। ऐसा अगर है तब जाके triangles हमारी सिमिलर हो जाएंगी, तब जाके triangles क्या हो जाएंगी, सिमिलर हो जाएंगी, तब सारे के सारे एंगल्स भी इक्वल हो जाएंगे, साइड्स भी सारी प्रोपोर्शन हो जाएंगी, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए ये कि ये एंगल इक्वल गिवन है, ये ए है, ये एंगल इक्वल गिवन है तो ये वाली साइड इसके सिमिलर है, नहीं, फिर सिमिलर नहीं होगा। ये अगर एंगल इक्वल है तो इससे मिलती जुलती साइड्स, ये वाली इससे, ये वाली इससे, तब जाके सिमिलर होगा, तब जाके सिमिलर होगा। पढ़ लो statement, if one angle of a triangle is equals to one another angle of a triangle, दूसरे triangle के साथ, एंड साइड्स इंक्लूडिंग, ये पॉइंट बड़ा ध्यान से पढ़ना, साइड्स इंक्लूडिंग these angles, ये इंपॉर्टेंट है, साइड इंक्लूडिंग these angles, ठीक है, वो क्या होनी चाहिए, प्रोपोर्शन होनी चाहिए। कोई भी साइड नहीं ले सकते आप, जो एंगल से बन रही है या एंगल को बना रही है वो साइड्स इक्वल प्रोपोर्शन में होनी चाहिए, ठीक है। इसमें ना बच्चे मैक्सिमम कंफ्यूज हो जाते हैं, ये बोल देते हैं कि ये और ये तो इक्वल रेशियो में है, ये और ये इक्वल रेशियो में है ही, एंगल ए और पी गिवन ही है तो हो गया सिमिलर, एस एस क्राइटेरिया। ऐसा नहीं होता एस एस क्राइटेरिया, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज है और ये कंफ्यूजन देती है, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा मार्क कर रहे हैं अच्छा वाला 3 स्टारर।
ठीक है, क्योंकि ट्रिपल ए में कोई कंफ्यूजन नहीं होती, ट्रिपल ए में ट्रिपल एस में कोई कंफ्यूजन नहीं होती, डबल ए में भी कोई कंफ्यूजन नहीं होती, बट कंफ्यूजन थोड़ी सी होती है यहां, इसीलिए इसके, इससे थोड़ा सा एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बन जाता है, हाई प्रोबेबिलिटी होती है, हाई चांसेस होते हैं यहां से एक मार्क्स के क्वेश्चन बनने की। एक मार्क्स का बनता है यहां से ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। पूछ क्या दिया जाएगा, बोला जाएगा कि भाई triangle सिमिलर है, triangle सिमिलर है तो बताओ कौन सा एंगल इक्वल होगा। triangle, दो एंगल्स दो साइड्स बोल दिए जाएंगे इक्वल प्रोपोर्शन में है तो कौन सा एंगल इक्वल होगा वो बताओ, ये पूछ लिया जाता है यहां से, ठीक है, क्लियर है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जो कि क्या है भाई, सिंपल एस ए एस क्राइटेरिया है, साइड एंगल साइड क्राइटेरिया है, जिसमें क्या प्रूव करना है कि triangles सिमिलर होंगे और क्यों सिमिलर होंगे, कैसे सिमिलर होंगे, और दूसरा क्या है, दूसरा ये प्रूव करना है कि इक्वल triangle को सिमिलर करके दिखाना है और फिर एंगल्स इक्वल होंगे शो करना है, ठीक है। हम्म, चलो सेम उसी क्राइटेरिया पे है जिस क्राइटेरिया पे हमने अभी अभी थ्योरम करवाई है। देखो होता क्या है, गिवन जैसा कि बता रखा है क्वेश्चन में, ओ क्या है, A into O B is equals to O C into O D, यही चीज है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं O A by O A by, O D, O A by O B नहीं, O A by O C is equals to O D by O B, ऐसे लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं। देखो हमें गिवन था O A into O B, O B denominator में रख दिया और वहां से जो ओ सी था वो इधर रख दिया। कहने का मतलब ये है ओ ए, ये है O A divided by O C is equals to O D by O B, ऐसे बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं। अगर ये इक्वल है तो ये भी इक्वल ही होगा, बिल्कुल बोल सकते हैं ये भी इक्वल होगा। तो यहां से हम तो ये तो पता दिख ही रहा है कि डीसी एक लाइन है और ए बी भी एक लाइन है, तो यहां से हम ये भी बोल सकते हैं अगर ये ऐसा कुछ है तो यहां से जो हमारा एंगल होगा ए ओ, ए ओ डी वो क्या होगा, वो इक्वल होगा। किसके साथ इक्वल होगा, सी ओ बी के साथ, सी ओ बी के साथ इक्वल होगा। रीजन क्या है, vertically opposite angle, vertically opposite angle, ठीक है ना। यही वाली बात तो बोल रहे हैं हम कि भाई ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा, क्यों होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल है। अब अगर ध्यान दो कि ये वाली साइड, ये एंगल और ये साइड, अरे ये तो side angle side criteria fulfil कर रहा है, मतलब triangle क्या हो गया, triangle हो गया आपका सिमिलर। triangle क्या हो गया? सिमिलर। बट कौन सा triangle सिमिलर हो गया? एंगल से नहीं समझ आ रहा, कोई बात नहीं, ऐसे लिख दो, ऐसे लिख दो कि triangle O A D is similar to, इससे देख लो ओ ए डी, अच्छा ओ के साथ क्या आएगा भाई? ओ ही आएगा। ओ ए के नीचे क्या है? सी है, तो ओ सी बी, मतलब यहां से हम क्या बोल सकते हैं भाई? O A D will be similar to O C B. तो यहां से क्या हो गया भाई? अगर triangle हमारा सिमिलर हो गया है, एंगल्स क्या हो जाएंगे? ये वाला एंगल ए किसके बराबर हो जाएगा? एंगल सी के बराबर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? अगर triangle में, दो triangles में triangle क्या है? सिमिलर है, क्राइटेरिया क्या लगा है यहां पे? S A S criteria of similarity. अगर triangle सिमिलर है तो सारे के सारे एंगल्स क्या हो जाते हैं? इक्वल हो जाते हैं। तो यहां से हम क्लियरली बोल सकते हैं कि जो एंगल ए होगा एंगल सी के बराबर होगा, और जो एंगल बी होगा वो किसके बराबर होगा? एंगल डी के बराबर होगा। जैसे सीपीसीटी याद है आपको, corresponding parts of corresponding triangles, congruent triangles में यूज करते थे, ऐसे ही यहां पे सिमिलैरिटी में बोल सकते हैं कि अगर triangle सिमिलर हैं तो उसके रेस्पेक्टिव एंगल्स क्या हो जाएंगे? इक्वल हो जाएंगे, या फिर साइड्स क्या हो जाएंगे? इक्वल प्रोपोर्शन में हो जाएंगे। Triangles are similar. ठीक है, कैसे हुआ? दोनों साइड्स क्या थी? इक्वल रेशियो में, एंगल ही पता करना था। ये तो आपको यहां पे भी देख के पता लग गया होगा कि इक्वल रेशियो में है। बस हमें क्या चाहिए भाई? साइड एंगल साइड प्रॉपर्टी बताई है, थ्योरम बताई है, तो एंगल ही चाहिए। एंगल कैसे पता लग गया भाई? वर्टिकल अपोजिट एंगल्स, वीओपी, आप वर्टिकली अपोजिट एंगल लिखा है, शॉर्ट फॉर्म में लिखा है वर्टिकल अपोजिट एंगल, आप लोग इसको पूरा लिख सकते हैं। वर्टिकल अपोजिट एंगल लिखने जाते तो टाइम चला जाता, ठीक है, लिमिटेड टाइम होता है। ठीक है, इतना सभी को समझ आया, क्लियर है। यहां आपके क्राइटेरिया खत्म हो जाते हैं, यहां आपके सिमिलैरिटी क्राइटेरिया खत्म हो जाते हैं। तीन सिमिलैरिटी ऑफ triangles के क्राइटेरिया होते हैं, triple A, triple S and side angle side criteria, जो कि जस्ट अभी थोड़ी देर पहले करवाया है, जो कि जस्ट अभी करवाया है। ठीक है, अब जो कि बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, वो क्या होते हैं, कुछ कुछ हम करवा देते हैं, कुछ कुछ आपको होमवर्क के तौर पे देंगे, क्योंकि लेक्चर ज्यादा लंबा होगा तो आप लोग परेशान हो जाओगे, बट कोशिश करेंगे इसको थोड़ा सा छोटा करने की। ठीक है, तो ये पहला क्वेश्चन है। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, वर्बली बता देंगे, ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं बताएंगे, वर्बली बता देंगे कि होगा कैसा। फर्स्ट पार्ट की अगर बात करें, triangle ए बी डी को क्या दिखाना है, सिमिलर दिखाना है सी बी ई के साथ। देखो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, आपको triangle पहचानना है। एक बार triangle पहचान लिया फिर काम खत्म। triangle कहाँ है, ए बी डी कहाँ है, ये है ए, ये है बी और ये है डी, यही triangle है। ठीक है, एक triangle. दूसरा triangle कौन सा है, दूसरा triangle है सी बी ई। सी ये रहा, बी ये रहा, ई ये रहा, ठीक है, यही triangle है। अच्छा, क्वेश्चन में क्या बोला गया है? क्वेश्चन में बोला गया है कि यहां पे ये है 90 डिग्री, मतलब ये भी 90, ये होगा 90, ये होगा 90। क्लियरली एक चीज तो हमें दिख ही रही है, क्या दिख रही है? 90 तो दिख ही रहा है। अगर ब्लू वाला triangle देखो उसमें एंगल ई कितने का है? 90 का है। और अगर ऑरेंज वाला देखो उसमें एंगल डी कितने का है? 90। तो यहां से एंगल आ, कौन सा वाला, एंगल डी वो किसके बराबर होगा? एंगल ई के बराबर। रीजन क्या है? 90 डिग्री का। चलो एक एंगल तो पता लग गया, शुक्र है एक एंगल पता लग गया। अगर हमने जब शेड किया है तब अगर आपने थोड़ा सा ध्यान से और नजरों से देखा है, चलो अब देख लो, तो आपको दूसरा एंगल भी पता लग जाएगा। देखो एक triangle ये है, आ, कौन सा था? सी बी सी बी ई, ये रहा एक triangle, ये है, ये रहा, ठीक है। इसको दोबारा शेड करते हैं, एक triangle ये रहा, ठीक है। क्या कॉमन है अभी थोड़ी देर में पता लग जाएगा। और दूसरा है ए बी, बी कहां है? डी, ये रहा। कौन सा एंगल कॉमन है? अगर आपने ध्यान दिया हो ना, ये दो बार शेड हो रहा है, एंगल बी दो बार शेड हो रहा है, तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं? एंगल बी किसके बराबर? एंगल बी के। रीजन कॉमन है, कॉमन दोनों triangles में क्या है? कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? ये सिमिलर हो जाएगा, triangle सिमिलर हो जाएंगे। By which criteria? Double A criteria. किससे सिमिलर हो जाएगा? Double A criteria. इतना इजी क्वेश्चन है, है ना। और ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, ये आए हुए क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे पेपर में। बोर्ड्स में जो क्वेश्चंस लेके आए हैं कम से कम एक बार, दो बार, तीन बार आए हुए क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। देख रहे हो कितना प्यारा क्वेश्चन है, कितना बढ़िया क्वेश्चन है। सिंपल सा क्या करना है, triangle को बस ऑब्जर्व करना है ध्यान से। ये तो पता ही लग गया कि भाई 90 डिग्री है, क्वेश्चन में गिवन है कि भाई इंटरसेक्ट कर रहा है, परपेंडिकुलर है, ठीक है, परपेंडिकुलर है और गिवन भी है, फिगर में भी गिवन है। अगर क्वेश्चन नहीं भी पढ़ोगे फिगर में फिर भी देख लोगे, शेड करोगे अगर triangle को अपने आप पता लग जाएगा, दो एंगल्स तो अपने आप ही पता लग गए, दो एंगल्स पता लग गए तो बस फिर बात ही खत्म। triangle क्या हो गया, अपने आप सिमिलर हो गया, क्योंकि तीसरा एंगल अपने आप क्या हो जाता है, अपने आप आपका इक्वल हो जाता है, ठीक है। क्यों बताया था 180 माइनस एक्स माइनस वाई, याद है, 180 माइनस एक्स माइनस वाई। तो यहां से ये जो सेकंड पार्ट है ये आप ट्राई करना, ये है होमवर्क, ठीक है। एच डब्ल्यू बोल लो, योरसेल्फ वाला असाइनमेंट बोल लो, इजी क्वेश्चन है, अब आप कर लोगे। इतना इजी क्वेश्चन है कि आसानी से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो बड़े प्यारे तरीके से, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करवाएं क्या, चलो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस करवाते हैं, बहुत सारा टाइम हो गया है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेके आते हैं। टाइम देखो ऐसा होता है लंबी क्लास ना हो जाए इसलिए दो चार क्वेश्चन हमने छोड़े हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, हमें करवाने चाहिए थे, बट कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास अगर लेंगे तो उसमें करवाएंगे, जिसमें से हम बता देते हैं कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो एक तो ये वाला, ठीक है, ये शो करना है, ठीक है, ये सब आपके योरसेल्फ वाले हैं, ट्राई करना आप, ठीक है, ये सब अच्छे क्वेश्चन है, प्यारे क्वेश्चन है। इसमें हिंट हम दे देते हैं, एंगल वन और एंगल टू का यूज करते हुए इसमें थोड़ा सा चेंज होगा। क्या चेंज होगा वो अब आपको देखना है। यहां चेंजमेंट होगी, थोड़ी सी चेंज होगा। क्या चेंज होगा? एक साइड चेंज होगी, कौन सी साइड चेंज होगी वो आपको देखना है, ये आपको ट्राई करना है। ठीक है, एक ये है जबरदस्त क्वेश्चन, और बाकी तो मैक्सिमम हमने करवा दिए हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे प्यारा, सबसे दुलारा, सबसे अच्छा, इस क्वेश्चन को हमें कराना चाहिए, बट जो टाइम सीमा है वो हमें आज्ञा नहीं देती है इस चीज की। ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट है, ये हम नेक्स्ट क्लास में करवाएंगे। ठीक है, सबसे पहले अगर triangle चैप्टर को अगर दोबारा करवाते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, triangle चैप्टर को दोबारा करवाते हैं या कोई और दूसरा चैप्टर करवाते हैं, तो सबसे पहला क्वेश्चन होगा ये वाला, इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, कम से कम five star, four and half, four point five star, four point five star question है, four point five, BPT five star है, ये फोर पॉइंट फाइव स्टार है। यहां पे आपको सारी की सारी नॉलेज हो जाएगी सिमिलैरिटी ऑफ triangles की। ठीक है, क्लियर है। चलो अब बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट पार्ट पे, जो कि बेसिकली अगर आपको याद हो, जो आपका पेपर सेट होता है, बोर्ड का पेपर सेट होता है, उसमें बीस एमसीक्यूज क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से बीस out of two assumption based questions होते हैं। Assumption based questions triangle chapter से चांसेस बहुत कम होते हैं, बट एमसीक्यूज क्वेश्चंस दो क्वेश्चन दो मार्क्स के तो कंफर्म आएंगे आएंगे, दो मार्क्स तो कंफर्म होगा होगा, तीन मार्क्स के भी हो सकते हैं। तो एक आधा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हम आपको बता देते हैं कि भाई किस तरीके से आता है, जो कि आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है, एक बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन आता है जो कि ऐसा, इसमें आपको फाइंड करना होता है, जैसा कि हम जब एस ए एस क्राइटेरिया बता रहे थे ना सिमिलैरिटी का, एग्जैक्टली यही है, यही है वो जो ये बताता है कि triangle को कौन सा एंगल कौन सा इक्वल होगा, कौन सा एंगल कब इक्वल होगा। अब बोला गया गया है, यहां बोला गया है कि ये triangle और इस triangle में A B by D E किसके बराबर है, B C by F D के बराबर है। तो अब सिर्फ हमें क्या दे रखे हैं, दो साइड्स इक्वल प्रोपोर्शन में है। अब दो साइड्स इक्वल प्रोपोर्शन में तो लगेगा कौन सा क्राइटेरिया सिमिलैरिटी का, भाई सिंपल सी बात है, क्राइटेरिया लगेगा एस ए एस क्राइटेरिया, मतलब एक एंगल बीच का इक्वल होना चाहिए, और वही हमें बोला है फाइंड करके बताओ कौन सा इक्वल है, हमें बोला है फाइंड करके बताओ कौन सा है। बट यहां क्या होगा, निकाले कैसे, देखो निकाले कैसे, दो तरीके हैं, या तो फिगर बनाओ, एक triangle की फिगर बना दो, इन दोनों को शेड कर दो, एक तरीका यह है। दूसरा तरीका यह है, क्वेश्चन में क्या बोल रखा है कि triangle A B C similar है, बोल रखा है ना, in triangle A B C and D E F, this in this, then they will be similar when, जब ये सिमिलर होंगे, कब सिमिलर होंगे, ये सिमिलर होगा किसके साथ, ये होगा डी ई एफ के साथ। तो ए बी कहां है, ए बी ये रहा। उसके बाद डी ई कहां है, डी ई ये रहा, ठीक है। उसके बाद चलो इतना लंबा चौड़ा जाने की जरूरत ही नहीं है, सिंपल सा बताते हैं। इन दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, बी। इन दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, डीई और एफ डी में डी, डी दिखाई दे रहा है ना, ये आंसर है, खत्म। तीन क्राइटेरिया, ये जस्ट अभी अभी याद आया हमें, भूल गए थे थोड़ा सा। पहला सिमिलैरिटी से देख लो, चेक कर लो। दूसरा फिगर बना लो, शेड कर लो। तीसरा, तीसरा जब हमें पता ही है, ये पता है, यहां देख लो कॉमन क्या है। जब दो शेड करते हैं, देखना जब हमने किया था, शेड किया था तो कैसे किया था, कहां है क्राइटेरिया, एस एस क्राइटेरिया यही था। ये कैसे बन रहा था, A B A B A C, common क्या था, ए कॉमन था। ऐसे ही P Q P R common क्या था, पी कॉमन था। यहां भी देख लो कॉमन क्या था, ए कॉमन था, मतलब एंगल ए। यहां क्या कॉमन था, पी कॉमन था, तो एंगल पी, मतलब ए अगर पी के बराबर होगा तब जाके triangle क्या होगा, सिमिलर होगा, जब ये इक्वल होंगे, ठीक है। तो यहां से सीधा सीधा आंसर ये है, ये आपको बता दिया, ठीक है। अच्छा ये तो वैसा वाला था, ये रहा, ठीक है। तो यहां से क्या होना चाहिए, बी डी के बराबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, बी एंगल डी के बराबर होना चाहिए। अब बी देख लो, डी के बराबर कहां है, सी पे है। Option number C is the correct answer, option number C is the correct answer, ठीक है। अब जरा नेक्स्ट पे जाएं, एक और बढ़िया क्वेश्चन लेके आते हैं। अब ये था आपका सिमिलैरिटी ऑफ क्राइटेरिया पे, सिमिलैरिटी क्राइटेरिया पे, एस ए एस क्राइटेरिया पे ऊपर लिख रखा है, ठीक है। अब एक और लेके आते हैं आप लोगों के लिए, जो कि ये भी सिमिलैरिटी ऑफ क्राइटेरिया पे, एक बीपीटी पे भी लेके आएंगे, बीपीटी पे भी एक होमवर्क देंगे, ठीक है। ये अब किस पे है, ये है ट्रिपल एस क्राइटेरिया पे। अब इसका आंसर्स मेरे ख्याल से सारे बच्चे दे सकते हैं बड़े प्यारे तरीके से। हमें क्या बोला है, हमें बोला है, यहां मिट जाता है थोड़ा सा, हमें बोला है कि जो ए बी है डिवाइडेड बाय क्यू आर है वो किसके बराबर है, वो है B C by P R के, और ये किसके बराबर है, सी ए बाय पी क्यू के बराबर है। कौन सा triangle किसके साथ सिमिलर होगा, triangle ए बी सी किसके साथ सिमिलर होगा, ए, ए देखो, ए यहां है, ए यहां है, दोनों में कॉमन क्या है, इस और इसकी बात कर रहे हैं फिलहाल अभी हम, इन दोनों की। ए के साथ क्या आएगा, कॉमन क्या आ रहा है, ए के साथ क्यू, यहां क्या होगा, triangle क्यू, ए के सामने रखा जाएगा क्यू। बी देखना है तो यहां देख लो बी को, यहां बी ऑब्जर्व कर लो, बी देखेंगे तो बी के साथ क्या रखा जाएगा, बी के साथ रखा जाएगा आर, बी के साथ क्या रखा जाएगा, आर। तो क्यू आर बचा क्या है, बचा है पी, ये होगा। मतलब मतलब कि जो एंगल ए है वो किसके बराबर होगा, एंगल क्यू के बराबर। एंगल बी किसके बराबर होगा, एंगल आर के, और जो एंगल सी है वो किसके बराबर होगा, एंगल पी के। ये चीज याद रखनी है आपको। वन मार्क्स का सिमिलैरिटी क्राइटेरिया में एक एस ए एस क्राइटेरिया, ये triple S criteria, triple A criteria भी हो सकता था, ट्रिपल ए का इतना नहीं आते, बट हाँ इन दो के जरूर आते हैं, ट्रिपल एस और एस ए एस में चांसेस होते हैं। ठीक है, अब आपको बताना है कि कौन सा triangle सिमिलर है, कौन सा triangle सिमिलर होगा। भाई अगर हम एबीसी triangle की बात करें तो वो किसके साथ सिमिलर होगा, भाई क्यूआरपी के साथ। सिर्फ इतना चेक करना है कि पी क्यू आर है, पी के साथ क्या रखा जाएगा, सी रखा जाएगा, ठीक है। क्यू के साथ क्या रखा जाएगा, क्यू के साथ रखा जाएगा बी, क्यू के साथ रखा जाएगा बी, तो ये गलत, ए ऑप्शन गलत। ठीक है, अब आसानी से आप लोग पता लगा सकते हो। पी के साथ ए गलत, पी के साथ ए नहीं होगा, पी के साथ क्या होगा, सी होगा। पी के साथ क्या रखा है, ए, गलत। सी के साथ क्या है, सी के साथ पी है, ठीक है। उसके बाद बी के साथ क्या है, बी के साथ, बी के साथ आर होगा, तो ये भी गलत है, ये भी क्या है, गलत है। बचा कौन सा, थर्ड वाला। बी के साथ क्या रखा है, बी के साथ रखा है पी, बी के साथ रखा है पी। हाँ ये कंफ्यूजन होगी यहाँ पे, यहाँ पे एक छोटी सी कंफ्यूजन हुई है। क्या करा है, मिसिंग तो नहीं है, C A, P Q, P R और क्यू आर। ए बी आपका जाएगा, बी में क्या कॉमन होगा, बी में है आर, बी के साथ होगा आर, ठीक है। और ए के साथ क्या कॉमन है, ए के साथ है क्यू, ए के साथ है क्यू, बिल्कुल ठीक है। मतलब कुछ मिसिंग कर रहे हैं, कुछ एक छोटी सी चीज मिस हो रही है, वो क्या हो रही है ध्यान से देखते हैं। बी के साथ है पी, ये तो गलत है, ठीक है। मतलब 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 कौन सा वाला इनकरेक्ट है, पी आपका है, पी है सी के साथ, ठीक है, क्यू है ए के साथ। अरे यार देखो, इसी को बोलते हैं जल्दबाजी, जो अभी अभी हमने करी है, जो कि अभी अभी हमने करी है। अगर आप ध्यान से देखो ये सारे रिजेक्टेड हैं, ये सारे रिजेक्टेड हैं, बट अगर हम ए ऑप्शन को दोबारा से देखें, क्योंकि हमने देखा कि यार सारे तो गलत हो नहीं सकते, कुछ ना कुछ तो हमने गड़बड़ करी है। यहां से देखा तो एंगल पी किसके बराबर है, सी के बराबर। एंगल पी सी के बराबर है, हाँ जी बिल्कुल है। एंगल क्यू किसके बराबर है, एंगल ए के। एंगल क्यू किसके बराबर है, ए के, बिल्कुल ठीक है। अच्छा एंगल फिर क्या बचा, एंगल बचा आर, आर किसके बराबर है, बी के। तो ये तीनों के तीनों सेटिस्फाई तो कर रहा था, ठीक है। इसको बोलते हैं जल्दबाजी, जो अभी अभी हमने करी। तो आंसर ए करेक्ट होगा। यहां पे ऐसी मिस्टेक्स नहीं करनी है, ठीक है। जल्दबाजी के चक्कर में समझ गए, सब कुछ समझा दिया, प्रॉपर तरीके से समझा दिया, सब कुछ आसान, बढ़िया था। ये भी बता दिया वो कौन सा कौन सा इक्वल होगा, बट जब चेक करने की बारी आई तो वहां कर दी गड़बड़, ठीक है। नो डाउट आता है क्वेश्चन। अब ऐसी मिस्टेक्स भी होती हैं पेपर में, तो ऐसी मिस्टेक्स नहीं करनी जो कि अभी अभी आपके भैया ने कर दिया है, ठीक है। बट ठीक है, टाइम से पता लग गया, ठीक है। चलो अब बात करते हैं लास्ट, आज की क्लास के लास्ट क्वेश्चन की, और बीपीटी क्वेश्चन से। ये होता है basic proportionality questions, basic proportionality theorem का क्वेश्चन जो कि आपको होमवर्क के तौर पे देना चाहिए, बट सिंपल क्वेश्चन है। सिंपल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A D by D B is equals to A E by E C. अब यहां पे वैल्यू हमें गिवन है, ये क्या हो जाएगा x plus three divided by three x plus nineteen is equals to x by three x plus four. और ये जो अकेला क्वेश्चन है ये याद रखना बीपीटी में भी कंसिडर हो रहा है, triangle चैप्टर में भी कंसिडर हो रहा है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी कंसिडर हो रहा है, बीपीटी में भी क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। तो एक ही अकेला question triangle chapter and BP O quadratic equation में कंसिडर हो रहा है, एक अकेला क्वेश्चन। देख रहे हो क्या इंपॉर्टेंस है इस क्वेश्चन की, देख रहे हो क्या इंपॉर्टेंस है इस क्वेश्चन की। तो इसको आप लोग अब सिंपली सॉल्व कर सकते हो, सिंपल एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है और निकाल सकते हो, इसमें अब कुछ बचा नहीं, सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे एक्स की वैल्यू सीधा सीधा आ जाएगी। ठीक है, एक्स स्क्वायर की फॉर्म में बचेगा, एक्स नेगेटिव होगा नहीं, पॉजिटिव होगा तो पॉजिटिव इसका आंसर होगा। ठीक है, सिंपल से वैल्यू है, कर दोगे ना सारे के सारे। अच्छा इसकी, इसकी वैल्यू ना हमें कमेंट करके बताना कि भाई एक्स क्या है, इसकी हमें कमेंट करके बताना कि एक्स ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा। ठीक है, कमेंट्स डाल देना, कोई बात नहीं। ठीक है, कमेंट्स हम चेक कर लेंगे कि भाई एक्स की वैल्यू क्या आएगी यहां से। ठीक है, चलो तो ये था आपका चैप्टर triangle, जिसमें क्या क्या था, जिसमें आपका सिमिलैरिटी था और थ्योरम्स थी और क्या था, बीपीटी थी, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम थी, सिमिलैरिटी ऑफ फिगर्स थी, triangles के बीच में क्राइटेरियाज थे कि भाई कौन-कौन से क्राइटेरियाज होते हैं, थ्योरम्स होती है triangle को सिमिलर करने की। ठीक है, तो यहां पे ये चैप्टर होता है आपका समाप्त। बाकी नेक्स्ट चैप्टर कौन सा करवाना है ये आप लोग हमें कमेंट कर सकते हो, जैसे आपने पिछली बार कमेंट करके बताया था कि भैया प्लीज एक बार triangle चैप्टर रिपीट करवा दो, भैया प्लीज एक बार ट्रिग्नोमेट्री रिपीट करवा दो। ट्रिग्नोमेट्री के भी हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, triangle चैप्टर के बहुत ज्यादा थे इसलिए हमने triangle चैप्टर लिया। जो chapter next half yearly examination point of view के लिए आपको जो लगता है कि हमें नहीं आता है, कुछ गड़बड़ रह गई, कुछ चूक रह गई, कुछ भूल रह गई है चैप्टर में, तो वो चैप्टर हमें बताओ, हम वो चैप्टर लेके आएंगे। ठीक है, कोशिश करेंगे और प्यारे प्यारे क्वेश्चंस और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस करवाने की। ठीक है, तो यहां पे होती है आज की क्लास आपकी समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, और वो चैप्टर अगर आप बता दोगे तो बहुत अच्छी बात होगी, आपको बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों, टाटा, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, स्वस्थ रहना और लाइक्स एंड कमेंट जरूर कर देना बच्चे, बहुत ज्यादा जरूरत होती है। चलो धन्यवाद, thank you बच्चों।